तो डियर स्टूडेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और हमारा नाम है आयुष। तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में जो टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं उसका नाम है संधि। संधि का यह है वन शॉट वीडियो, यानी कि आज के इस वीडियो में संधि में जितना कुछ आपको पढ़ना है वह सब कुछ एकदम जीरो लेवल, जीरो लेवल तो भूल जाइए, एकदम माइनस लेवल से आपको पढ़ा देंगे, यानी कि बहुत अच्छे से समझा देंगे, बिल्कुल भी चिंता नहीं कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अभी संधि का डिटेल लेक्चर पढ़ा ही दिए, तो किसी को अगर कुछ दिक्कत हो तो डिटेल लेक्चर को देख लीजिएगा। और आप लोगों का एक बहुत ज़्यादा कॉमन डाउट आ रहा था कि सर संधि तो बन जा रहा है लेकिन उसको तोड़ने में, विच्छेद करने में यानी ब्रेक करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, तो वो भी दिक्कत आज आपका दूर होने वाला है, यानी कि संधि का आज है कंप्लीट पैकेज, बोनस है। तो पूरा लेक्चर देख लीजिएगा, बोर्ड में एक भी संधि नहीं छूटेगा, ठीक। उसके बाद जो भी नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए और शामिल हो जाइए फूफा जी के क्लास में। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं आज का जो टॉपिक है संधि को, ठीक। और अभी वन शॉट सीरीज स्टार्ट किए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब भी कराएंगे, तो संस्कृत पढ़ना एकदम स्टार्ट कर दीजिए। और संस्कृत बोर्ड एग्जाम की बिल्कुल भी चिंता नहीं कीजिएगा, आप यहाँ पर हमसे पढ़ रहे हैं तो फुल मार्क्स की गारंटी है, ठीक। अब इससे ज़्यादा आपको हम क्या कहें। चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं संधि को, और आराम से आपको सब कुछ समझाएंगे, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिएगा। तो सबसे पहले संधि को समझाने से पहले उसका छोटा सा प्यारा सा खूबसूरत सा हसीन सा एक डिफिनीशन है जिसको लिख देते हैं और एकदम अच्छे से उसका क्या करते हैं, पोस्टमार्टम करते हैं और संधि को समझते हैं। इस बार संधि बहुत ईजी होने वाला है। ऐसा क्यों? क्योंकि स्वर संधि आपके सिलेबस में नहीं पढ़ना है, ठीक है। आपके अंकल जी सीबीएसई उसका खात्मा करके हटा दिया हुआ है। तो संधि का बड़ा सिंपल सा डिफिनीशन है, पहले डिफिनीशन लिखते हैं फिर उसको समझाते हैं। ये मत हुलबुला जाइएगा कि सर क्या लिख दिए क्या लिख दिए, समझ ही नहीं आ रहा है, आराम से रहिएगा। इसका डिफिनीशन है कि जब, जब दो वर्ण आपस में मिलते हैं, जब दो वर्ण आपस में मिलते हैं, जब दो वर्ण आपस में मिलते हैं, बाबू सोना की तरह, जब दो वर्ण आपस में मिलते हैं और विकार उत्पन्न करते हैं, और विकार उत्पन्न करते हैं, उत्पन्न करते हैं, करते हैं, उसे संधि कहते हैं, उसे संधि कहते हैं, उसे संधि कहते हैं। नोट्स बनाते चलिएगा क्योंकि एग्जाम में टॉपर वही बनेगा और फुल मार्क्स उसी का आएगा जो खुद का नोट्स बनाएगा, क्योंकि खुद का नोट्स जो होता है सबसे बेहतर होता है, क्योंकि उसमें क्या होता है कि आपको क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है आप अपने अकॉर्डिंग लिखते हैं, दूसरा का नोट्स में तो वो अपने अकॉर्डिंग लिखता है, तो आप अपना नोट्स खुद बनाइएगा। तो इसका बड़ा सिंपल सा डिफिनीशन है कि जब दो वर्ण आपस में मिलते हैं, यानी कि जब दो गो वर्ण, आपस में मिलेगा। अब आप में से बहुत स्टूडेंट कहेंगे कि सर ये तो समझ गए कि कोई दो वर्ण आपस में मिलेगा, लेकिन सर ये वर्ण क्या होता है? तो ये क्लास वन में आपको मैम पढ़ाई होंगी क्या कि जो भी क ख ग घ है, च छ ज झ है, अ आई है, वो वर्ण है, और इंग्लिश में उसको क्या कहते हैं, लेटर कहते हैं। तो जब भी कोई दो गो वर्ण आपस में मिलेगा तो विकार उत्पन्न होगा ही होगा। अब सर विकार क्या है? तो विकार मतलब हुआ चेंजेज, और वही जो चेंज होगा उसी को हम लोग क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। समझ गए? यस सर। एक बार और समझिए, अभी आप क्लास टेन में केमिस्ट्री का पहला चैप्टर पढ़े हैं कि when two reactant या more than two react with, with each other and form new compound with their new property known as a chemical reaction. Yes sir. तो यहां पर भी वही है, दो गो वर्ण है उसको दो गो रिएक्टेंट मान लीजिए, और वो दोनों आपस में मिलके एगो प्रोडक्ट बना देगा, विकार उत्पन्न कर देगा। ठीक, वही क्या है, संधि है। ठीक, तो इतना समझ में आ गया? Yes sir. थोड़ा नहीं भी आया तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में ये डिफिनीशन तो पूछेगा नहीं, क्वेश्चन पूछेगा, तो मेन है आज क्वेश्चन बनाना आपको एकदम अच्छे ढंग से सिखा देंगे, चिंता नहीं कीजिए। अब इसका एक नन्हा सा प्यारा सा खूबसूरत सा फेमस सा सवाल लेते हैं। एक सवाल है विद्या जोड़ आलय, बताइए इसका क्या संधि होगा? विद्या जोड़ आलय, इसका क्या संधि होगा बताइए? विद्या जोड़ आलय सबको पता है, बचपन से आप रटते आ रहे हैं, क्या होगा? विद्यालय होगा। लेकिन आप में से अगर हम पूछें कि कौन ऐसे स्टूडेंट है जो बता सकते हैं कि विद्या जोड़ आलय विद्यालय ही क्यों होगा, विद्यालय क्यों नहीं होगा, आप में से कोई बता सकते हैं? बहुत सारे स्टूडेंट बता सकते हैं। क्यों? क्योंकि संधि का रूल इसमें लगा है। सर कौन सा रूल? आप नाइन्थ में भी पढ़े हैं, सर हम नहीं पढ़े हैं, तो थोड़ा तो यहाँ टाइम लगेगा, आराम से समझिएगा। संधि में क्या होता है, जो भी पहला शब्द होता है, ठीक है, शब्द मतलब वर्ड, उसका लास्ट में देखिए कि क्या लिखा हुआ है। तो जैसे विद्या है, विद्या के लास्ट में क्या लिखा हुआ है? सर आ लिखा हुआ है। अरे सर आ कहाँ लिखा हुआ है? यहां तो सर धा लिखा हुआ है। नहीं नहीं, यही आप गड़बड़ करते हैं। संधि में उच्चारण का बहुत बड़ा रोल है। जैसे ओ भानु, जैसे बाबू सोना में पिज्जा बर्गर का कितना बड़ा रोल है? यस सर। तो उसी तरह संधि में उच्चारण का बहुत बड़ा रोल है। तो आपको उच्चारण करना सीख लेना है बउआ आज से। तो विद्या उच्चारण कीजिए, क्या आ रहा है? विद्या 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 विद्या, आ आ आ आ आ आ रहा है, तो आ हो गया। अच्छा सर ये है, हाँ। और दूसरे वाले शब्द में पहला का उच्चारण करना पड़ता है, दूसरे वाले शब्द में पहला का उच्चारण करना पड़ता है। उच्चारण कीजिए, क्या रहा है? आलय आलय आले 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 आ, आ रहा है, आ रहा है, प्लस में क्या हो गया? आ। और क्लास नाइन्थ में नहीं पढ़े हैं तो बहुत गलत काम किए हैं। स्वर संधि के बिना बहुत चीज दिक्कत होता है, तो जिनको दिक्कत हो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, पढ़ लीजिएगा। तो सर अंकल जी यानी सीबीएसई क्यों हटा दिया सिलेबस से? तो अंकल जी तो इसलिए हटा दिए क्योंकि अंकल जी को पता था कि आप नाइन्थ में तो दे दिए तो बच्चा सब पढ़िए लिया होगा, लेकिन आप लोगों नहीं पढ़े तो अब अंकल जी क्या करें, समझिए। अब आ प्लस आ जो है वह मिलके आ बन जाता है। सर कैसे बन जाता है, हमको कैसे पता चलेगा? ये दीर्घ संधि का रूल है, हम भी याद किए, आपको भी याद करना है, लेकिन सीबीएसई में इस बार नहीं आ रहा है तो चिंता नहीं कीजिए। बस ये दिमाग में रखिए कि आ प्लस आ मिलके क्या बनता है, आ बनता है। अब आप क्या किए, इसमें का तो आ निकाल लिए, यस सर, हमारा स्क्रीन पे नहीं देखिए, हम मान रहे कि फिर हैंडसम लगा क्या है, आप कंप्यूटर स्क्रीन पे देखेंगे तो इसमें का आ तो आप निकाल लिए, सर कहाँ निकाल लिए, यहाँ नहीं निकाल लिए, यस सर। तो सर ये नीचे आंसर क्या लिखा हुआ है, ये छोड़िए ना, ये आंसर कैसे आए बताते हैं। आ तो निकाल लिए, यस सर। विद्या में का भी आ आप निकाल लिए, यस सर। तो एक डंडी यहाँ निकाल दिए, यस सर। बचा यहाँ पर की विध बचा। अब विध में का ध में का ओ खींच के थोड़ी निकाल लीजिएगा, नो सर। तो कैसे हम लोग केमिस्ट्री में मानते हैं कि प्लस वन इलेक्ट्रॉन है, तो समझेंगे प्लस एक आई पे है जो नहीं रहना चाहिए। तो इधर क्या बच गया सर, इधर बच गया विध, और इधर क्या बच गया लय। अब आप गुंडा मवाली थोड़ी है जो अपना मन से निकाल दिए, आप दोनों को निकाले और दोनों के जगह रूल से क्या लिखेंगे, एक ही आ लिखेंगे। अब यह आ जो है बीच में एडजस्ट होना चाहेगा, लेकिन ध पे पहली से अ है तो कहेगा अरे भाग हमारा पास पहली से एगो तो हट, और यहाँ पर क्या एगो डंडा बच गया वही लग गया, बन गया विद्यालय। ये होता है संधि। ये क्या होता है, संधि होता है, ठीक। तो ये सर हमको थोड़ा बहुत नहीं आया, बिल्कुल टेंशन नहीं लीजिए। ये वाला जो रूल का संधि है ये बोर्ड एग्जाम में आपसे नहीं पूछेगा। तो क्यों समझा रहे हैं सर, इसलिए समझा रहे हैं कि मेन चीज आप समझे कि संधि होता क्या है, समझ गए कि कैसे विद्यालय बना। बड़ा सिंपल था, एक रूल है आ प्लस आ मिलके क्या बनता है, आ बनता है। अब दोनों में का आ निकाल लिए, एक आ लिख दिए, ठीक, एडजस्ट कर दिए बीच में, कोई दिक्कत है? No sir. अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं संधि। अब आप कहेंगे कि सर अभी जो पढ़ा है वो नहीं पढ़ना था, तो नहीं, उससे एक भी सवाल बोर्ड के एग्जाम में नहीं आएगा। तो सर आप तो हमें पगला बना दिए, बिना मतलब का नौ मिनट बर्बाद करा दिए। बर्बाद नहीं कराए हैं, अगर वो नहीं पढ़ाते तो फिर अभी जो पढ़ाने जा रहे हैं वही आपको समझ में नहीं आता।
सबका अपना अपना क्या होता है, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंस होता है, क्या बोलते हैं उसको, महत्व, महत्व होता है, अपना अपना सबका क्या है, वैल्यू है। नहीं तो शादी तो कोर्ट मैरिज भी हो जाता है, एक मिनट में जज साहब लिख दिए फलाना कुमारी, फलाना कुमार की पत्नी, फलाना कुमार फलानी कुमारी की वाइफी, ठीक है, हबी, ठीक, ये लिख दिए। लेकिन मज़ा कब आता है, जब शादी का सब फंक्शन होता है, मटकोर होता है, एंगेजमेंट होता है, रिसेप्शन होता है, बारात होता है, तब ना मज़ा आता है। यस सर, तो लय बनाने के लिए पढ़ाना पड़ता है। अब आपके स्क्रीन पे कुछ चीज़ दिख रहा होगा, आप इसको देखकर कंफ्यूज मत होइएगा। कंफ्यूज तो आप हो गए होंगे क्योंकि कोई भी टीचर ये आपको नहीं पढ़ाएगा। तो सर आप क्यों पढ़ा रहे हैं? हम इसलिए पढ़ा रहे हैं कि बोर्ड में जाके आप ये ना बोले कि सर नहीं पढ़ाएं। देखिए संधि का जो स्टूडेंट क्वेश्चन रहेगा वह लघु उत्तर देना रहेगा। इसका मतलब होता है कि आपको आंसर लिखना होगा, कोई भी एमसीक्यू संधि का नहीं आने वाला है, ठीक है, कोई भी ऑप्शन नहीं देगा, आपको खुद से आंसर लिखना होगा। तो इसका ये मतलब है कि पहले से ही आप अपने आप को बहुत अच्छे ढंग से प्रिपेयर करके वहां पर पहुंचिएगा। ये होता है स्ट्रेटजी फुल मार्क्स लाने की, और यही सब कराते हैं, इसलिए हर साल बच्चा फुल लाता है। अब देखिएगा समास में बहु विकल्प है, मतलब कि एमसीक्यू रहेगा, प्रत्यय में भी एमसीक्यू रहेगा, वाच्य में भी एमसीक्यू रहेगा, फिर घटिका में नहीं रहेगा, अव्यय में नहीं रहेगा और शुद्धि संशोधन में रहेगा। तो ये सब ध्यान रखिएगा। उसके बाद संधि में <coughs> सॉरी संधि में जो है इस साल आपको दो संधि पढ़ना है, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। व्यंजन में भी दो ही रूल पढ़ना है, ठीक है। पहला है प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में परिवर्तन, हिंदी में बताए हैं, और दूसरा है प्रथम वर्ण का पंचम वर्ण में परिवर्तन। दो रूल आपको यहाँ पढ़ना है। विसर्ग में उत्तम पढ़ना है, रुतबम पढ़ना है, लोप पढ़ना है, और विसर्ग का कैसे सौ में चेंज हो जाता है वो पढ़ना है, यानी कि सतवम संधि आपको पढ़ना है। तो इतना संधि आपको क्या करना है, पढ़ना है। अब चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं वन बाय वन संधि को पढ़ना। अब चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं संधि को पढ़ना। तो जैसा कि आप जानते हैं कि संधि के कितने प्रकार हैं, तो स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, जिसमें व्यंजन और विसर्ग आपको पढ़ना है, क्या-क्या पढ़ना है आपको बता दिए। अब व्यंजन संधि का जो पहला पढ़ना है वर्ग, वर्गीय प्रथम वर्णस्य तृतीय वर्णे परिवर्तनम। इसका हिंदी में हुआ कि प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में परिवर्तन, यानी कि इसमें एक ऐसा रूल हम आपको बताएंगे, जादू का एक मंत्र, कि कोई भी पहला लेटर को आप तीसरे लेटर में बदल देंगे, जैसे ए को सी बना देंगे, समझे। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। अब पह, ये प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में परिवर्तन स्टूडेंट आपको पढ़ाते हैं, आराम से डिफिनीशन लिखते हैं और फिर क्वेश्चन कराते हैं, खूब मजा आएगा, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिएगा। ये रूल कहता है, ध्यान से पढ़िएगा, दो ही रूल आपको व्यंजन में पढ़ना है और दो नंबर का है, मतलब एक रूल से एक नंबर का सवाल आने वाला है, ध्यान से पढ़िएगा। ये रूल कहता है कि यदि यदि प्रथम वर्ण के बाद, सब कुछ समझाएंगे, पूरा पोस्टमार्टम करके एक्सप्लेन करके, टेंशन नहीं लीजिएगा। यदि प्रथम वर्ण के बाद, प्रथम वर्ण के बाद, यदि प्रथम वर्ण के बाद, बोलते चलिए हमारे साथ, याद होते चलेगा। यदि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण रहे, स्वर वर्ण रहे, अभी सब बताएंगे क्या होता है स्वर वर्ण, व्यंजन वर्ण, सब बताएंगे। यदि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण रहे या किसी वर्ग का, सब बताएंगे, टेंशन नहीं लीजिए, पहले लिखने दीजिए। किसी वर्ग का तीसरा चौथा अक्षर रहे, तीसरा चौथा अक्षर रहे, तो <coughs> प्रथम वर्ण का, प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में, तृतीय वर्ण में परिवर्तन यानी कि चेंज, परिवर्तन हो जाता है, हो जाता है। अब शांति से इसको समझिए कि कहना क्या चाहता है। यह जो रूल है स्टूडेंट, पहला रूल ये आपसे कहना चाहता है कि यदि प्रथम वर्ण के बाद, यानी जो भी कांड होगा वह प्रथम यानी कि पहले वर्ण के बाद ही होगा, यानी पहले अक्षर के बाद ही होगा। अगर स्वर वर्ण आए तो स्वर वर्ण का मतलब क्या हो गया, जो भी अ आ ई उ पढ़ते हैं वो स्वर है, आ क ख ग घ च छ ज झ ये सब क्या है, व्यंजन है। तो यदि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण आता है या किसी वर्ग का तीसरा चौथा अक्षर आता है, तो सर ये तो समझ गए कि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण आएगा। ज्यादा आपको तभी समझ में आएगा जब अभी एग्जाम्पल कराएंगे, वो देखिएगा। पेशेंस बना के रखिए, क्योंकि एक बात दिमाग में रखिए, हम तारीफ नहीं कर रहे हैं, जो बात है बताते हैं। संस्कृत का कोई भी टॉपिक आप हमसे पढ़ने आ गए हैं तो ये ध्यान में रखिएगा कि हम आपको समझा कर ही छोड़ने वाले हैं, तो पेशेंस बना के देखिएगा। बारात में पेशेंस बना के रुकिएगा तब ना मुलाकात होगी, ठीक है। तो यदि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण रहे, कह रहा है कि प्रथम वर्ण तो रहना ही चाहिए, वो मैंडेटरी है, उसके बाद अगर स्वर वर्ण रहे या किसी वर्ग का तीसरा चौथा अक्षर रहे, तो सर ये किसी वर्ग का तीसरा चौथा अक्षर क्या होता है, तो आप बचपन में पढ़ते आए हैं क ख ग घ अंग, तो ये क वर्ग हुआ, क ग्रुप हुआ, एस ब्लॉक पी ब्लॉक वही है ये। च छ ज झ य, ये च ग्रुप हुआ जिसको हिंदी में च वर्ग बोलते हैं। क प्रथम अक्षर हुआ, ख द्वितीय अक्षर हुआ, ग तृतीया हुआ, घ चतुर्थी अक्षर हुआ यानी चौथा, और अंग पांचवा हुआ, इसी को कहते हैं। यानी किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा अक्षर रहेगा तो प्रथम वर्ण जो है वह चेंज कर जाएगा, किसमें, तो अपने ही वर्ग के तृतीय वर्ण में। अब आपको 90% समझ में आया होगा, या हो सकता है कि किसी स्टूडेंट को 50 ही आया हो, लेकिन अभी जब एग्जाम्पल करेंगे, क्योंकि मैथ का कॉन्सेप्ट पढ़ने से मैथ आता है नहीं आता है, क्वेश्चन करने से आता है। अब क्वेश्चन करा रहे हैं तो देखिए कैसे बनेगा। तो अभी आपको हम रूल पढ़ाएं, ठीक है, तो रूल जो है पढ़ने के बाद समझ में उतना अच्छा ढंग से नहीं आता है, ठीक, तो चिंता नहीं कीजिए, जब तक क्वेश्चन नहीं कराएंगे कोई भी रूल नहीं समझ पाइएगा आप। अब चलिए क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए पांच क्वेश्चन है और देखिएगा बड़ा आराम से क्वेश्चन कैसे कैसे होता है, इसमें बहुत सारा बेसिक चीज जानना है। जो वन क्लास टू क्लास का है तो थोड़ा सा दिमाग खोल लीजिएगा और बताएंगे, ध्यान में रखिएगा। चलिए क्वेश्चन करते हैं। अब देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने आया वाक प्लस अर्थ। कभी भी क्वेश्चन को देख के घबराना नहीं है और उसको छोड़कर भागना नहीं है, आराम से बातचीत करना है। बातचीत से ही आज आपके पास बाबू सोना है, अगर किसी के पास है तो, और नहीं है तो आपका बातचीत अच्छा नहीं है, तो बातचीत अच्छा कीजिए। अब क्वेश्चन से बातचीत करेंगे। वाक प्लस अर्थ, ठीक है सर, बताए थे कि पहला शब्द का लास्ट वाला देखना चाहिए, तो लास्ट में क्या लिखा है सर? क लिखा हुआ है। क क्या लिखा है लास्ट में? उच्चारण कीजिए, वाक क्या है? क है। क है कि नहीं है? Yes sir. अब देखिए क क्या है ये बताइए। क हलंत है, मतलब क ही है, यस सर। अब क क्या है ये बताइए, तो क है प्रथम वर्ण। प्रथम वर्ण बोल लीजिए या प्रथम अक्षर बोल लीजिए, वही चीज है। सर आपको कैसे पता लगा? रे बउआ क ख ग घ याद होगा तो पहली न है क, दूसरा नंबर पे ख, आ तीसरा नंबर पे ग, आ चौथा नंबर पे घ, आ पांचवा नंबर पे य अंग, ठीक। तो ये उससे पता चलेगा, ये तो याद करना होगा क ख ग घ। कहीं भाई बहन हो छोटा छोटा, ठीक है, तो साइड में देखिए वीडियो ना तो हंस देगा आपको कि क ख ग घ याद नहीं है। तो क प्रथम वर्ण है, जी सर। अब प्रथम वर्ण क प्रथमे वर्ण है, यस सर। उसके बाद दूसरा शब्द का क्या बताए थे? पहला वाला देखिए, तो पहला में क्या है सर? अर्थ, अ है सर। अ क्या है बताइए सर? स्वर वर्ण है। सर आपको कैसे पता चला कि अ स्वर वर्ण है? रे बउआ ये सब टू क्लास का चीज है कि अ आ ई ह्रस्व दीर्घ ए औ, ए औ भी लिखने आप लोग को, अरे ए ई वाला ए हमको पता है नहीं आ रहा है, तो ये सब क्या है? अ आ ई सब क्या है? अ आ ई वाला जितना ग्रुप है वो स्वर है, और जितना ई जो है क ख ग घ च छ ज झ ये सब क्या है? व्यंजन है। तो सर प्रथम वर्ण के बाद आ गया स्वर वर्ण। अब देखिए रूल क्या कहता है कि यदि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण रहे ठीक, तो प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण है, यस सर, ये रूल अप्लाई हो जाएगा। अब आप में से कुछ के डिमांड दिमाग में आएगा कि सर एक बात बताइए, इसमें तो लिखा हुआ है कि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण ठीक है सर है, और सर तीसरा चौथा पांचवा अक्षर कहाँ है? जरूरत नहीं है, प्रथम वर्ण रहना जरूरी है, ठीक है, सजन मजबूरी है, प्रथम वर्ण रहना जरूरी है। और उसके बाद स्वर वर्ण रहेगा तैयो बाबा, अगर किसी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण रहेगा तैयो बाबा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे स्वर आ गया तो ठीक है। और किसी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा अक्षर का मतलब ये हुआ, फिर से बता देते हैं, जैसे ये क वर्ग है तो क वर्ग का क ख ग घ अंग, तो क पहला है, ख दूसरा है, ग तीसरा है। उसी तरह अगर ट वर्ग का देखिए तो ट पहला, ठ दूसरा, ड तीसरा और ढ क्या है, चौथा है। तो हो, अब ये रूल होगा। अब रूल क्या कहता है, ये रूल तो फॉलो हो गया। सर कैसे फॉलो हो गया? तो प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण आया ना तो रूल फॉलो हो गया। तो रूल कहता है कि प्रथम वर्ण का क्या हो जाएगा, तृतीय वर्ण में परिवर्तन हो जाएगा। परिवर्तन का मतलब चेंज हो जाएगा, तो कर दीजिए चेंज। तो अब क किस में बदल जाएगा, अपने ही तृतीय में बदल जाएगा। तो क का अपना तृतीया क्या है, ग है, तो क किस में चेंज हो जाएगा, ग में हो जाएगा। तो क को जो है हम लोग क्या करेंगे, ग में चेंज कर देंगे। ध्यान रखना है आपको कि जब <coughs> यहाँ पर क हलंत है तो वो भी ग हलंत में चेंज हो जाएगा, और व्यंजन में कोई भी वो स्वर के तरह मिलाने वाला काम नहीं होता है, बस चेंज होता है। तो क ग में बदला बस यहीं तक, उसके बाद जो भी यहाँ लिखा है चुपचाप उसको क्या करना है, उतार देना है। ये हो गया आपका क्या, संधि बन गया। अब आप में से बहुत स्टूडेंट ऐसे ही बना के आ जाएंगे और कहेंगे हमको नंबर दीजिए, अब मास्टर जो यहाँ पर काट देगा। अब आप कहेंगे सर इसका मतलब आप गलत पढ़ाएं, आपके रूल के अकॉर्डिंग तो बना दिए तो क्यों काट देगा? इसलिए काट देगा कि एक बच्चा में क्लास टू में, टू में नहीं, टू में नहीं, वन में भी नहीं, आप लोग सीबीएसई से है ना, सीबीएसई में नर्सरी एलकेजी यूकेजी होता है, सरकारी में नहीं होता है। ये एलकेजी में मैडम सब पढ़ाती हैं कि बेटा क इक्वल टू क हलंत प्लस अ, ओके बेटा लंच में क्या लाए हो, पराठा लाए हो, मेरे को खिलाओगी। तो ये मैम सब पढ़ाती थी ना, क इक्वल टू क हलंत प्लस अ, यानी कि क हलंत यानी कि आधा क और अ मिलके पूरा क बनता है। उसी तरह ख इक्वल टू ख हलंत प्लस अ। अच्छा तो ग इक्वल टू क्या होगा बताइए, तो ग हलंत प्लस अ होगा। मैम सब पढ़ाती थी ना, यस सर। तो कोई भी अक्षर पूरा तभी होता है जब प्लस में अ रहे। जैसे अगर हमको कहना हो, अगर हमको कहना हो ड इक्वल टू, तो हम कहेंगे ड प्लस अ। अच्छा सर ये बात है, जी हाँ। तो अब बताइए कि यहाँ पर क्या आपको कुछ दिख रहा है दिमाग से जुगाड़ करना?
बताइए कुछ दिख रहा है? यस सर दिख रहा है। क्या यही दिख रहा है कि ग हलंत और इधर अ दोनों सट रहा है, तो दोनों को सटा के क्या बना देंगे? पूरा ग बना देंगे। अच्छा सर, जैसे अभी आप बताएं सर ग इक्वल टू ग हलंत प्लस अ, तो देखिए ना ग हलंत प्लस अ आ गया। यस सर, तो ई ऐसे लिखाएगा। अच्छा सर ऐसे लिखाएगा, हाँ ई हुआ सही, ठीक। ऐसे लिख दीजिएगा तो आपको तो बुड़बक समझ लेगा। अब समझे स्कीम, ठीक है। यस सर समझ गए सर। <coughs> अब चलिए आपको एक और सवाल कराते हैं। अब देखिए यहां पर जगत प्लस ईश, तो अभी सिखा रहे हैं तो पहली से लाल ब्लू मार दिए कि आपको पता चले कि लास्ट में क्या है और फर्स्ट में क्या है। तो जग, जगत का पहला वाला का लास्ट देखिए, पहला वाला का लास्ट देखते हैं, तो आ रहा है, तो आ रहा है, तो क्या है? प्रथम वर्ण है, बिल्कुल है, तो वर्ग का प्रथम वर्ण तो तो ही है। यस सर। उसके बाद क्या आ रहा है सर? ई आ रहा है सर, सर इसको बड़ी ई बोलते हैं, हाँ, तो ई भी एक स्वर वर्ण है। तो देखिए ना प्रथम के बाद क्या आया? प्रथम के बाद स्वर वर्ण आया? जी सर आया। प्रथम के बाद स्वर वर्ण आया, आया, तो प्रथम का किसमें चेंज हो जाएगा? तीसरे में चेंज हो जाएगा। तो त किसमें बदल जाएगा? द में बदल जाएगा। तो त बदल जाएगा किसमें? द में। किसी दूसरे के में चेंज नहीं होगा, ठीक है। अपने वाली में कुछ भी करना है करें, गिफ्ट देना है जो देना अपने को, बगल वाली के मतलब किसी दूसरे के बाबू सोना के पास नहीं चल जाना है। तो तो अपने ही बाबू सोना, यानी तीसरा इसका कौन बाबू सोना है? द है, तो द में चेंज हो जाएगा। तो त किस में बदल जाएगा? द में। तो ज ग और ये द हलंत हो जाएगा, यस सर, और ऐसे लग जाएगा ईशा। लेकिन सर आप बताए थे सर द और ई जुड़ जाएगा, नहीं, द हलंत और अ जुड़ता है। लेकिन एक बात आपको और बता देते हैं, कभी भी हिंदी और संस्कृत के शब्द में बीच में ऐसे ई जो है ढिट्ठे नहीं लिखाता है, यह रूल है। अगर दीर्घ ही है यानी कि बड़ी ही है तो दीर्घीकार लग जाता है। अच्छा सर, और छोटी ही है तो हिरसीकार लग जाता है। सर ये हमारे टीचर नहीं पढ़ाए स्कूल वाले, भाई नहीं पढ़ाए तो सही किए है, ये टू में मैम का काम है, मैम पढ़ाई थी ना सर, मैम तो बात करती थी, बनाई थी, पढ़ाई होगी सर, याद नहीं है, पढ़ाई ही होगी क्योंकि यही सब मैम का काम है था पढ़ाना, तो जरूर काम की होगी, आप ही लोग नहीं किए। तो यहाँ दीर्घ ही आ गया, <coughs> अरे बउआ दीर्घ ही आ गया जी सर, क्या हो गया ये? हाँ देखिए दीर्घ ही आ गया, यस सर। तो हम लोग क्या करेंगे, ज ग आ द में दीर्घ ही लगा देंगे, हलंत हटा देंगे क्योंकि एक शब्द जुड़ चुका है, ई बन गया जगदीश।
ठीक है, क्या बन गया? जगदीश बन गया। ऐसे बनता है संधि। ठीक है, तो आराम आराम से अब आपको क्या काम करना है, ये तीनों संधि को होमवर्क में बनाना है, क्योंकि वही काम यहाँ पर करना है। अब चलिए स्टूडेंट हम लोग चलते हैं अगले रूल पे। चलिए स्टूडेंट, अब जो है तीन सवाल, देखिए हम दो सवाल कराए हैं, तीन सवाल लंदन वाली मैम कराएंगी, तो मैम आ चुकी है, तो अब हम निकलते हैं, मैम पढ़ाएंगी। Hello friends, hello student, my name is Macklin Fernandes, sister of Jacqueline Fernandes. संयम पानी पानी हो गई, वो पगले हीरोइन बन गए और मैं टीचर बन गए। स्टूडेंट, अभी मैं तुमको तीन क्वेश्चन कराऊंगी, अच्छे से ध्यान देना, मैं अच्छा पढ़ाती हूँ लंदन वाली ma'am. Okay, the question is दिक plus गज means that what is the last वर्ण, यानी अक्षर क। क is a what? What क? क is a प्रथम अक्षर, या secondary language we can say क is a प्रथम वर्ण। ओके, एंड what come after? ग। ग is a what? ग is a, ग is a not a स्वर वर्ण, ग is a what? ग is a तृतीय वर्ण। मीन्स that this rule is, यदि प्रथम वर्ण के बाद, तो देखो यहाँ पे प्रथम वर्ण आया, यस मैम आया, उसके बाद ग आया, ग क्या है? ग तो तीसरा है, लेकिन रूल भी कहता है कि प्रथम के बाद स्वर बन रहे, तो मैम स्वर तो नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, किसी वर्ग का तीसरा आ गया, यस, तो भी ये रूल लग जाएगा। तो क का किस में चेंज हो जाएगा? अपने ही तीसरा में। तो इसका तीसरा क्या है? तो इसका तीसरा ग है, तो क का किस में चेंज हो जाएगा? ग में हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? दी आ क, आ, क हलंत है तो आ ग हलंत मतलब आधा ग, और ये गजह पूरा उठा के लिख दिए। अब देखो ये इत्तेफाक से दोनों जो है सेम हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रूल अप्लाई हुआ है। ठीक है, बाय। अब नया सर आएंगे, ओके, अब दुबई वाले जो सर आते शेख सर, वो आएंगे। अल्लाह हबीबी, समास है संधि की बीबी। The question is the most important question, the question is तत् प्लस धनम। तो what is the last में क्या है? तो हलंत है, मीन्स that तो क्या है? तो क्या होती? प्रथम वर्ण होती, प्रथम वर्ण होती। उसके बाद ध आती, ध क्या होती? तो ध त थ ध, ध चतुर्थी वर्ण यानी कि चौथा होती, तो भी ये रूल लगती। क्यों? क्योंकि प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण नहीं आती, कोई भी दिक्कत नहीं होती। तीसरा चौथा भी आ जाती तो चलती। तो इस क्वेश्चन में प्रथम के बाद चौथा आती तो भी रूल अप्लाई होती, प्रथम किस में बदल जाती? तीसरे में बदल जाती। अल्लाह बीबी, तो ता का तीसरा क्या होती? तो ता का तीसरा द होती, तो किस में बदल जाती? तो त आ त हलंत द हलंत में बदल जाती और धनम ऐसे लिखाती।
ऐसे ये आंसर हो जाती। लेकिन तुम लोग बचपन में पढ़ती कि कभी भी द और ध इस टाइप से नहीं लिखाती, द के नीचे ध लग जाती, तो इसको हम लोग इस टाइप से लिखती। ओके, बाय बफेलो काउ। अब मैं इधर पढ़ाने में मेरे को कोई इंटरेस्ट नहीं होती, क्योंकि इधर पैसा कम मिलती, इतना देर में तो मैं तेल निकाल के अमीर हो जाती। अल्लाह हबीबी तुमको पढ़ाए आयु सर उनकी बीबी। तो चलिए स्टूडेंट अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ऊपर से दो क्वेश्चन हमने बताया, एक मैम ने और दो शेख सर ने आपको बताया। तो थोड़ा बहुत हम बता देते हैं, ठीक है, क्योंकि वो सब तो तेल के कुआं खोदने वाले सब है, वो सब क्या पढ़ाएंगे आपको। तो दो क्वेश्चन ये देखिए, ये तो समझ में आएगा, सब आ गया सर, बिल्कुल सही। और देखिए आंसर अब आपके सामने है। ये द और ध जो है ना एक साथ कभी नहीं लिखाता है, आप जो है व्हाट्सएप हिंदी टाइपिंग में लिख के देख लीजिएगा, ठीक है, इस तरीके से हो जाता है, तो घबराइए नहीं। अब इसको अपना दिमाग पे जोड़ दीजिए ना कि क्यों हुआ, एक बार दिमाग का गुत्थी खुलेगा, बन जाएगा। अब बात रहा कि सर जोड़ने वाला काम तो हो गया, तोड़ने वाला काम ना बताइए, वो ना मेन जरूरी है। तो सारा संधि पढ़ा देते हैं, आ उसके बाद लास्ट में सब तोड़ने वाला बता देंगे, ठीक है, घबराइएगा नहीं, टाइमलाइन भी लगा दिए हैं तो देख लीजिएगा, ठीक है, घबराइए नहीं, पूरा कहे ना कंप्लीट पैकेज है तो है। और जो भी एग्जाम टाइम में आया है पेशेंस बना के रखिए, आप बहुत लेट कर गए फिर भी कोई चिंता नहीं करना है, आराम से आपका हो जाएगा। पूरा रात देखिए बैठ के। अब एक रात पहले आए हैं जो भी, पूरा सिलेबसो करना है, बेसिको करना है, तो थोड़ा टाइम तो लगेगा ना, टाइम है ना आपके पास, तो हो गया। चलिए अब देखिए अगला है स्टूडेंट, प्रथम वर्ण का पंचम वर्ण में परिवर्तन। एकदम आसान है। प्रथम तृतीय में तो बहुत सारा रूल है, ई आए ऊ आए फलाना है टिमकाना है फूफा है मामा है चाचा है। इसमें क्या है सिंपल सा कि यदि वर्ग के प्रथम वर्ण के बाद, तो वर्ग मतलब हो गया वही क वर्ग मतलब क ग्रुप, च वर्ग मतलब च ग्रुप, यानी कोई भी प्रथम वर्ण के बाद, इसमें भी प्रथम रहना मैंडेटरी है, और उसके बाद अगर पंचम आए तो प्रथम का अपने ही पंचम में चेंज हो जाता है। तो पहला के बाद अगर पांचवा आएगा तो पहला पांचवा में बदल जाएगा। बड़ा सिंपल सा है। अब इसका क्वेश्चन करा देते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, <laughs> क्या है सर, यहाँ पर क है, ठीक है, क है। और उसके बाद क्या है, क के बाद क्या है, म है। अब क क्या है सर, प्रथम है। अब म क्या है सर, नहीं पता सर, भुला गए हैं सर, भुला गए हैं। म क्या है, पंचम है। सर कैसे पता चला? अरे प फ ब भ म, बताइए टेंथ में पढ़ रहे आप और टेंथ में पढ़ा रहे हम, ठीक है ना, आ ये सब चीज़ बता रहे हैं, हम भी बता रहे हैं, आप भी पढ़ रहे हैं बड़ा, तो हम दोनों बड़ा बेशरम है, ठीक है। तो एक दिन टाइम निकालिए, पटना पहुंचते हैं, और जिनका भी घर पटना में है, नीतीश जी का अभी सीएनजी वाला बस चला ना, पकड़ के और गंगा जी में डुबकी लगा लेती, सब पाप धो लीजिए महाराज। म जो है पंचम है महाराज, म क्या है? पंचम है। तो प्रथम के बाद क्या आया? प्रथम के बाद क्या आया? सर पंचम आया, ठीक है। तो प्रथम का किसमें चेंज हो जाएगा? पंचम में। तो किसके पंचम में? अपने ही पंचम में। तो क का पंचम क्या होता है सर? क का पंचम अंगा होता है, तो अंगा में चेंज कर देंगे, इसमें कौन सी बड़ी बात है। ये लीजिए, अंगा में क्या कर दीजिए, चेंज कर दीजिए, वांगमय बन गया, ठीक है, बन गया संधि। उसके बाद देखिए <coughs> तो आया, तो क्या है सर? प्रथम है। कैसे पता चला? अरे तो वर्ग का प्रथम है ना है, तो थ द ध न नहीं है, यस सर, तो ये प्रथम है जी सर। आ, म क्या है? पंचम है, ठीक। अब प्रथम के बाद आया पंचम, तो प्रथम का पंचम में चेंज होगा, लेकिन अपने ही में चेंज होता है। ये सब नेता है, अपना विकास पहले, तो अपना ही विकास कराता है। तो त का पंचम क्या है सर? त का पंचम हम भूला गए सर, नौ, नौ हलंत है, तो नौ हलंत में चेंज कर दीजिए तो क्या बन जाएगा? नौ हलंत में चेंज कर दीजिए, ये बन गया। हाँ देखिए, नौ हलंत में चेंज कर दीजिए तो क्या बन गया? ये उड़ गया था तो थोड़ा सा दिक्कत हो गया होगा, आराम से बताते। देखिए तो हलंत प्रथम है, यस सर। अब म क्या है सर? पंचम है। तो प्रथम के बाद क्या आ गया? पंचम। तो प्रथम का किसमें चेंज हो जाएगा? पंचम में। किसके पंचम में? तो अपने ही। तो त का पांचवा अक्षर क्या होता है? न होता है। तो त किसमें बदल जाएगा? त हलंत है तो न हलंत में। अब बाकी बात वही उतर जाएगा, लेकिन ध्यान रखिए बीच में कभी भी न हलंत नहीं लगता है, ठीक है। बीच में क्या लगता है? आधा न लगता है। न हलंत है मतलब आधा न लगेगा। अच्छा ये बात है सर, हाँ बन गया, कोई दिक्कत है? No sir. अब अगला दो <laughs> दो क्वेश्चन है, एक आज से ही आपको बता देते, एक सर नए जुड़ रहे रंपत सर, वो आपको बताएंगे। तो चलिए रंपत सर आ रहे हैं।
भाई भाई ये दो क्वेश्चन जो है ये बड़ा हसीन सा क्वेश्चन है। अब भाई एग्जाम में भी ये बड़ा पूछता है, और आज मैं भाई तुम लोगों को ये पढ़ाई देता हूँ। सत जोर भाई ये मार्कर भी बड़ा जुर्म कर रहा है, बंद हो जा रहा है बार बार। सत जोर मती, तो भाई तो जो है वो प्रथम है, ये कहने की बात नहीं है, ये बचपन से तुम लोग पढ़ रहे हो, जब हाफ पैंट में स्कूल जाते थे। तो अब प्रथम है, म पंचम है, प्रथम के बाद आ गया पंचम, तो प्रथम का चेंज हो जाएगा अपने ही पंचम में। छम छम पंचम, भाई भाई क्या पंचम पंचम लगा रखा है, तो तो बदल जाएगा भाई द में, तो द है, और ये जो है इसमें कोई भी चेंज नहीं होता, ये हूबहू लिखा जाता है। भाई ये हसीन अपराधी, तो के बाद न आया, प्रथम के बाद ये मैं नहीं पढ़ाऊंगा, ये सर ही पढ़ाएंगे।
भाई उनका जो है दम निकल गया, <coughs> अब नए हम जो है पढ़ा रहे हैं, हम ही पढ़ाएंगे। तो त हलंत के बाद न आया, तो त क्या है सर? प्रथम है। और उसके बाद क्या आ गया सर? पंचम आ गया। तो प्रथम का किस में चेंज हो जाएगा? पंचम में। तो त का पंचम क्या होता है? न होता है। तो ए त, और त हलंत है तो न हलंत मतलब आधा न, और इधर क्या है? न लग गया। तो सर ये दोनों नए लगा दिए, इस समय तो नहीं लगा, इस संयोग से दोनों मिल गया है, तो हम क्या करें, हम क्या करें, कोई दिक्कत? नो सर, आगे बढ़िए। तो यह हो गया व्यंजन संधि आपका समाप्त। सर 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 वो नौ वाला बता दीजिए ना सर, हम नहीं समझे सर, हम, हम नन्हा सा प्यारा सा बउआ है सर, हम गुनाहगार हैं सर, हमको माफ़ कीजिए, हमसे गलती हुई है सर। देखिए तो क्या है सर? तो प्रथम है, तो क्या है? प्रथम है। न क्या है सर? पंचम है। तो प्रथम के बाद क्या आया? पंचम। प्रथम का किस में चेंज हो जाएगा? पंचम में। सब बात आप अपने बता रहे थे। तो का पंचम क्या होता है? तो सर याद नहीं है सर, ये sir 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 नौ होता है। तो नौ होता है तो इधर तो हलंत है ना, तो नौ हलंत लगेगा, तो ई जो है नौ हलंत में मतलब आधा नौ में बदल जाएगा, बाकी बाद वो पूरे लगा देंगे। तो सर ई भी नौ है, संयोग है, क्या कीजिएगा, कुछ कर सकते नहीं, इससे कोई भी मतलब नहीं है, ये अपना ही में बदलेगा। अब इसका ये भी अपना था, ये भी अपना था, ठीक। वो देखते नहीं रहते आजकल मारपीट होता है एक के वो के लिए दूध में, और फिर प्रचार आता है कि क्लिनिक प्लस ही बनाती है बालों को मजबूत, वही वाला कांड यहाँ पर है। चलिए स्टूडेंट, तो दो नंबर का कहानी समाप्त हुआ। अब जो है संधि का क्या हो चुका है, तो इंगेजमेंट हो चुका है, उसके बाद सब कुछ सारा फंक्शन हो चुका है। अब आएगा संधि का बारात। संधि का क्या आएगा? बारात आएगा। और जब भी पढ़ाई का माहौल हो ना, ठीक है, तो पढ़ाई करने आ जाइएगा हमारे पास, ठीक। संधि के बारात में जब भी शादी होता है तो कैसे सच समझ के glow and lovely fair handsome लगा लगा के सब पहुंच जाते हैं शादी में, आए कोई चिंता नहीं। उसी तरह पढ़ाई में भी आइए सर, तो थोड़ा सा जल्दी जल्दी पढ़ाइए ना, क्या है जल्दी जल्दी पढ़ाइए, बच्चा का काम क्या होता है? पढ़ना। और सर थोड़ा सा रील्स देखना है, रील्स से ज़्यादा इंटरटेन तो हम लोग कराते हैं, तो इधर पढ़ाई प्लस दोनों चीज़ काम हो रहा है, पैकेज है, वन पे वन फ्री मॉल है ये, ठीक है। तो आराम से अब <coughs> दोनों चीज़ पढ़ना है। अब हम लोग आ रहे हैं संधि के बारात में, ठीक है। अब संधि की शादी होने वाली है, तो मोस्ट welcome, आ जाना भाइयों। चलो आगे बढ़ते। तो चलिए स्टूडेंट, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं विसर्ग संधि को पढ़ना। तो दो संधि हंसते खेलते आपको हमने पढ़ा दिया, और जो संधि तोड़ने यानी कि ब्रेक करने, विच्छेद करने का जो टेंशन है, चिंता है, कष्ट, तकलीफ, दुख, दर्द, पीड़ा है, उसको लास्ट में बताएंगे। वो सब एक ट्रिक है, ठीक है। ऐसे तो संधि आपको तोड़ने में दिक्कत हो रहा है, मतलब कि आप नाइन्थ वगैरह में ठीक ठाक नहीं पढ़े हैं। यस सर, सब तो आपको मालूम ही है सर, तो चिंता नहीं कीजिए, वो ट्रिक लास्ट में देंगे, देंगे मतलब देंगे, और अभी दे देंगे तो सब गुरगोबर हो जाएगा। तो आराम से पढ़िए, और जब भी पढ़ाई का माहौल हो तो एकदम शादी वाला फील लेके, जैसे वहाँ पे एकदम टेंशन फ्री होके एकदम मजा लेते हैं, उसी तरह यहाँ भी मजा लीजिए। अभी दिसंबर का महीना चल रहा है तो पढ़ाई भी आपका चल रहा है और शादी विवाह भी हो रहा है, ठीक है, हो रहा है ना। आज मेरे यार की शादी है, आज मेरे यार की शादी है, यार की शादी है, मेरे दिलदार की शादी है, आज मेरे यार की शादी है। वक्त है खूबसूरत, बड़ा शुभ लग्न है मुहूर्त, दूल्हे की भोली सूरत, लगता है जैसे पूरे संसार की शादी है, आज मेरे यार की शादी है, आज मेरे यार की शादी है। आज मेरे यार की शादी है, यार की शादी है, मेरे संधि भाई की शादी है, आज मेरे यार की शादी है। ठीक है, तो संधि के शादी में आप सभी का बहुत बहुत क्या है, स्वागत है। तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। शादी विवाह हो गया, अब जो संधि पढ़ते हैं उसका नाम है उत्तम संधि।
तो चलिए स्टूडेंट अब स्टार्ट करते हैं उत्तम संधि को पढ़ना। यानी कि जब बारात का डांस होने के बाद सब इंटर करता है अंदर में, ठीक है, हम तो भाई देखते हैं कब खाना कहाँ क्या है, ठीक, और कुछ लोग तो कुछ और ही चक्कर में रहते हैं, छोड़िए हटाइए सब बात का क्या करें। और कुछ लोग पूछेंगे सर आप बैंड में काम करते हैं, तो काम नहीं करते हैं, एक अपना दोस्त का ही बैंड है, ready one two Bharat band, Bharat band. तो उसमें कभी-कभी अगर निमंत्रण दे देता है तो हम दोनों दोस्त मिलकर ही गाते हैं और लोगों को अपने गानों पे नचाते हैं, ठीक है। तो सर हमारे शादी में आप ही बजा, बजा दीजिएगा। तो अभी पचास हजार चल रहा है सोलह पार्टी के बैंड का, ठीक, आपका कुछ कम बेस कर देंगे, फ्री में ही बजा देंगे, बस कांटेक्ट कर लीजिएगा, ठीक। चलिए, तो अब उत्तम संधि किसको कहते हैं, तो सबसे पहले पूरा डिफिनीशन लिखते हैं और फिर आपको बताते हैं कि यह संधि होता क्या है, क्योंकि कोई भी संधि का हम फार्मूला लिख देंगे यानी कि डिफिनीशन लिख देंगे तो समझ में नहीं आता है जब तक क्वेश्चन ना कराए तो। तो उत्तम संधि का एक सिंपल सा डिफिनीशन है कि यदि विसर्ग से पहले, यदि विसर्ग से पहले यानी कि जो भी कांड होगा वो क्या होगा, तो विसर्ग से पहले अ हो, अ हो, विसर्ग से पहले क्या हो, अ हो, अ होना मैंडेटरी है, अ। और, और
उसके बाद और उसके बाद और उसके बाद अ हो, यानी विसर्ग से पहले भी अ हो और उसके बाद अ हो, ठीक है, विसर्ग से पहले भी अ हो उसके बाद अ हो, या विसर्ग से पहले अ रहना मैंडेटरी है, उसके बाद अ हो तो भी चलेगा, नहीं तो क्या हो सकता है, या किसी वर्ग का, तो वही किसी वर्ग का मतलब वही क वर्ग च वर्ग, किसी वर्ग का तीसरा चौथा और पांचवा अक्षर हो तो भी चलेगा, या य र ल व ह हो, ठीक है, हो तो भी चलेगा। तो विसर्ग का क्या हो जाएगा, विसर्ग का उ में चेंज हो जाएगा, अरे सर हरस उ यानी कि छोटी उ बन जाएगा, हो जाता है, ठीक। ये हमने स्टूडेंट देखा। यह रूल कह रहा है कि यदि विसर्ग से पहले अ हो तो एक बात आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक है, संधि मिलान बाद में देखिएगा, एक बात आप अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि विसर्ग से पहले अ होना मैंडेटरी है, उसके बाद अ हो चलेगा, या किसी वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा अक्षर हो तो भी चलेगा, या य र ल व हो तो भी चलेगा, ह हो तो भी चलेगा, तो विसर्ग का उ में चेंज हो जाएगा। कहने का मतलब यह है कि ये रहा विसर्ग, ये रहा विसर्ग, यस सर। अब विसर्ग से पहले क्या हो सर, अ हो। अब विसर्ग के बाद भी क्या हो, अ हो। सर आप तो बोले कि अ न के कोई भी रह सकता है, मां पहला कंक्लूजन तो ये रहेगा ना, यस सर, ये भी रह सकता है और भी रह सकता है, तो पहले इसका बताते हैं। तो विसर्ग का किसमें चेंज हो जाता है सर, उ में, तो ये उ में जो है चेंज हो गया। अब बचपन में एक रूल है कि अ के बाद अगर उ आए तो ये आपस में दोनों मिलके ओ हो जाता है। अच्छा सर ये भी रूल है, जी हाँ ये भी रूल है। अब फिर प्लस में अ आ जाए तो ये सब मिलके ऐसे बन जाता है, जिसको ओ हम लोग पढ़ते हैं ओड, ठीक है। ओड बोलना अच्छा काम नहीं है सर, गंदा काम है, गंदा काम नहीं है, ओड ये कुछ होता ही नहीं, तो सर आप ओड बार बार क्यों बोल रहे हैं, इसको ओ ही पढ़ते हैं, लेकिन अगर ओ बोलेंगे तो आप लोग एग्जाम में गड़बड़ कर दीजिएगा, इसलिए ओड पढ़ते हैं। तो यदि विसर्ग से पहले अ हो और विसर्ग के बाद अ हो तो विसर्ग का क्या बन जाएगा, उ बन जाएगा, और अ और उ मिलके ओ बन जाएगा, और फिर प्लस में का अ, मैथ के अकॉर्डिंग ओ प्लस अ मिलके ओड बन जाएगा। कुछ कमेंट करेंगे कि सर ओड नहीं बोलते, आप गलत बोले, हम मान रहे हैं इसको ओ ही पढ़ते हैं, ये ड साइलेंट रहता है, लेकिन अगर ओ बोलेंगे आप भी एग्जाम में ओ लिख दीजिएगा, आपका नंबर बूम हो जाएगा। तो उससे अच्छा है कि यहाँ पर ओड अच्छे ढंग से आप बोलिए। अब मान लीजिए कि सर विसर्ग के बाद अगर अ नहीं रहेगा कोई दिक्कत नहीं है, विसर्ग के बाद अ नहीं रहेगा तो क्या रहेगा, तो किसी वर्ग का तीसरा चौथा अक्षर रहेगा। तो मान लीजिए कि क ए का क वर्ग के क वर्ग का तीसरा लीजिए ना, क ख ग ए ले लीजिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो भी उ में चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर जो है नीचे ग लिखाता रहेगा, ये जो है ग लिखाता रहेगा, यस सर, ओ प्लस ग मिलके ओग बन जाएगा। अच्छा सर, अ विसर्ग और कुछ रहे तो ओग बने, जो ओ, ओझा मतलब ओज बने, जो रहे वो बनेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अ प्लस विसर्ग प्लस अ रहे तो ओड बनेगा, ठीक। 85% आपको आया होगा, ये हमको पता है। अब क्वेश्चन कराएंगे तो आपको और ज्यादा आएगा अच्छे ढंग से समझ में। अब देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर क्वेश्चन क्या है वो आपको बताते हैं। देखिए <coughs> पांच क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, ध्यान से देखिएगा। अब पांचों का पांच आप कैसे बनाइएगा, ध्यान से देखिए। ये देखिए विसर्ग है, जी सर, विसर्ग से पहले क्या है, उच्चारण कीजिए सर, क्या है उच्चारण, क्या करें सर, विसर्ग से पहले य है, हमको आंख, आंख में क्या है सर, मोतियाबिंद थोड़ी है, हमको तो दिख रहा है सर। यहाँ पर विसर्ग से पहले य है, य नहीं है, क्या बोले थे, उच्चारण करना है। य सर, य में अ आ रहा है, हाँ अ इसमें है। तो सर एक जो पिछला क्वेश्चन सब कर रहे हैं उसमें भी तो क हलंत था, तो इसका मतलब सर क उच्चारण में तो आ रहा है। नहीं नहीं बउआ, अगर पूरा क लिखा रहेगा तब क में अ आता है, हलंत लगा देता है तो नहीं आता, क ही रहता है। अच्छा सर ये है, तो यहाँ पे य में हलंत उलंत है, नो सर, पूरा य है तो अ रहना जरूरी है। य उच्चारण में क्या आ रहा है, अ आ रहा है, यानी विसर्ग से पहले क्या है सर, अ है। विसर्ग से पहले क्या है, अ है। विसर्ग से पहले क्या है, अ है। ध्यान से देख लीजिए, यहाँ मेरा थोपड़ा मत देखिए। विसर्ग से पहले क्या है, अ है। अब विसर्ग के बाद क्या है, अपी। जब पहले, पहले बार में पढ़ा गया अपी, ठीक है, तो अपी में का अ, तो विसर्ग से पहले भी अ, अब विसर्ग के बाद भी अ, तो इस सब मिलके क्या बन जाएगा सर, ओड बन जाएगा। अब क्या करेंगे, विसर्ग के जगह क्या लगा देंगे, ओड लगा देंगे। लगाने चलिए, अब आप इसको एक साइड लगाइएगा, क्योंकि देखिए स्वर संधि में दो गो वर्ण लेके बहुत लफड़ा होता है, इसमें सिर्फ विसर्ग का चेंज करना है, बाकी बात को हूबहू वही लिख देना है। तो आप लिखे, कोई दिक्कत? यस सर, ध्यान रखिएगा, यहाँ ध्यान रखिएगा कि यह जो है ओड कैसे बना, तो सर ये विसर्गो उठा लिए हैं, यहाँ से अ उठा लिए हैं, और य में का भी सर अ ले लिए हैं। अच्छा, तो अब बचा यहाँ पर क्या क्या बताइए, क्या क्या बचा यहाँ पर, क्या क्या बचा ये बताइए, क्या क्या यहाँ पर बचा, ध्यान से देखिए क्या क्या बचा। तो अ तो यहां से आप ले लिए, अपी में का अ ले लिए, अपी में का अ ले लिए आप, ठीक। तो क्या बचा सर, इधर पी बचा, तो पी लिख दीजिए इस टाइप से, यस सर।
अन्य में का क्या आप गायब किए तो सर विसर्ग गायब कर दिए हैं, तो विसर्ग गायब कर दिए तो क्या बचा सर? अन्य बचा। लेकिन अभी भी य में तो बोलने पे अ आ ही रहा है, य तो अ खींच के में से फेंक देंगे, नो सर, लेकिन ये मान के चलेंगे कि अ जो है यहाँ का है, ये एक्स्ट्रा आ गया है, ठीक। अब यह दोनों मिल के यहाँ पर क्या करेगा, बीच में एडजस्ट होने चाहेगा, तो यह कहेगा कि भाग वो पहली से अ यहाँ पर था कर्जा में सधा लो, तो ठीक है अ एक सध जाएगा, क्या बच गया वो डंडी और ये ड बच गया, तो ये बन गया अन्यो ड पी। अच्छा सर ये था, बिल्कुल यही था, कोई दिक्कत यहां तक में? No sir. अब आगे चलिए, अभी 90% क्लियर होगा, एक एग्जाम्पल और सीखिएगा और क्लियर होगा। सबका जो दिमाग होता है अलग अलग होता है, कोई एक के में सीख गया, कोई दो में, कोई तीन में, तीन में सब सीखिए जाता है। तो आप अभी वेट कीजिए, wait and watch, W A W, wait and watch. चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब आंसर <coughs> पहले से छुपा दिए हुए हैं, ठीक, आंसर जो है पहले से सारा कुछ छुपा दिए हुए हैं ताकि कोई दिक्कत ना हो, ठीक। अब चलिए अब अगला क्वेश्चन आपको कराते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन भी इसी पे बनेगा। क, तो क में हलन तो नहीं है, पूरा क है, उच्चारण कीजिए तो क अ आ रहा है, उसके बाद क्या आ रहा है सर? विसर्ग आ रहा है। तो सर विसर्ग से पहले ना आप बोले थे, तो अ के बाद विसर्ग या विसर्ग से पहले अ, बात तो एक ही है। तो विसर्ग से पहले क्या आ रहा है सर? अ आ रहा है। अब विसर्ग के बाद भी क्या आ रहा है सर? अ आ रहा है। सब मिलके क्या बन जाएगा? ओड बन जाएगा। अब क बचा क्या सर? इधर क बचा, लेकिन आप देख रहे हैं कि क में अभी भी अ है, तो समझ लीजिए प्लस अ इस पे कर्जा है भाई, ये अ तो निकल जाना चाहिए, लेकिन अभी भी नहीं निकला हुआ, कैसे निकाल दिया सर? और इधर से बचा त्र, ध्यान से देखिए ना, इधर क्या बचा सर? त्र बचा। अरे अ ले लिया है बउआ, तो इधर क्या बचा सर? त्र बचा। तो यहाँ पर क्या बचा? त्र बचा। अब ये जो है ओड बीच में आना चाहेगा तो प्लस अ पे पहले से है तो एडजस्ट हो जाता है, तो यहाँ डंडी बच गया, ये बच गया, तो इसका आंसर हो जाएगा कोडत्र। कोई दिक्कत? नो सर। ये वाला ड नहीं लगा दीजिएगा, ये ड लगता है एस वाला, समझ गए जी सर। अब चलिए आपको जो है अ, <coughs> अगला कराते हैं। अब देखिए अगला जो है ध्यान से देखिएगा, अगला जो है आपको ध्यान से देखिएगा, अगला जो है स्टूडेंट, अगला जो है देखिए अगला क्या है, रामा प्लस गत। तो विसर्ग से पहले उच्चारण कीजिए, रामा अ आया, अ आया कि नहीं आया? यस सर, तो अ आया। उसके बाद क्या आया सर? विसर्ग आया, यानी कहने का मतलब है विसर्ग से पहले अ है। और फिर गत आया सर, ग आया, तो सर ये तो वर्ड नहीं बनेगा, कोई दिक्कत नहीं है। ई अ प्लस विसर्ग क्या बन जाएगा सर? विसर्ग उ बन जाएगा। आ अ उ मिल के क्या बन जाएगा सर? ओ बन जाएगा। इधर क्या बचा? ग बचा, तो ये ओ रह जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा सर ये बात है, हाँ क्या बताएं आपको कि जहां जहां पे अ विसर्ग अ मिले तभी ओड, नहीं मिलेगा तो ओग बन गया, यहाँ पे ओग बन गया, कोई दिक्कत नो सर। अब देखिए राम में का तो विसर्ग लिया है, म में अभी भी अ है, यस सर। इधर क्या बचा, सिर्फ तो विसर्ग बचा, उस इस विसर्ग का कोई लेना देना नहीं है। अब देखिए ये जो है ओग जो है बीच में इधर एडजस्ट होना चाहेगा, तो म में अभी भी अ है जो नहीं रहना चाहिए, तो क्या हो जाएगा, एडजस्ट हो जाएगा, ये बचा तो रामो गत हो गया, सिंपल था। तो समझना भी रहा है, बनाना आपके लिए कोई भी रहा नहीं, बस यही करना रहता है। अ विसर्ग अ प्लस विसर्ग प्लस अ रहे तो यही ओड वाला लगाइए, अब बाकी बात रहे तो ये ओग जोड़िए, हो गया, सिंपल है, कोई दिक्कत यहाँ तक में नो सर।
चलिए स्टूडेंट, अब जो है हम लोग आगे बढ़ते हैं, उससे पहले एक बार और बता देते हैं, ठीक है, क्योंकि समझना दो तीन बार जरूरी है, ठीक है। स्कूल वाला सब तो नहीं समझाएगा क्योंकि वो सब आपका हितैषी नहीं है, ठीक, वो सब सिर्फ नोट करने के लिए बैठा हुआ है, आपके पापा का खाली जेबी ढीला करेगा, ठीक है। दस हज़ार का महीना, पाँच हज़ार का महीना ले रहा है, अब बच्चा सबको कुछ बता आता नहीं रहा है, खाली प्रैक्टिकल लिखवा रहा है जिससे कोई जानकारी नहीं, उतना देर में रिवीजन करा देता तो उन्हें फायदेमंद रहता है, यस सर। लेकिन चिंता नहीं कीजिए, हम लोग है ना, क्या टेंशन लेते, पूरा पढ़ा देंगे आराम से। देखिए यहाँ पर क्या है कि <coughs> जैसे यह देख लीजिए, कौन वाला बता दे, यही ततः वाला बता देते हैं। इसमें क्या है बउआ कि ततः तत तत, तो विसर्ग से पहले क्या है सर, त है, त नहीं त अ है, त का उच्चारण करते हैं तो क्या आता है सर, अ आता है। उसके बाद क्या है सर, ज है, तो सर ये तो ओड नहीं बनेगा, तो कहाँ हम कह रहे हैं बनेगा, हम कह रहे हैं कि अ के बाद विसर्ग है, ज है, च छ ज, तीसरा भी है ना जी सर। क्या रूल में आपको पढ़ा है कि तीसरा भी रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, तो क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा सर, उ विसर्ग जो है उ बन जाएगा, बिल्कुल सही। तो अ प्लस उ आ प्लस में ज, तो अ प्लस उ मिलके क्या बन जाएगा, ओ, आ ज आ गया, ओज बन जाएगा। तो अब उसको क्या कर दिए गया, यहाँ पर देखिए ध्यान से, ओज बन गया। तो अब जम्बुका में का तो ज आप निकाल चुके हैं, यस सर। तो इधर क्या बचा, तो मम्बुका बचा, यस सर। और ततः में का विसर्ग भी आप गायब कर दिए, लेकिन त में अभी भी ये वाला त में अ आ रहा है जी सर। ओज बीच में लगाने जाइएगा, इसमें त में पहले से अ है, तो कहेगा हम नहीं लगाएंगे, तो आप कहेगा ठीक है, तो आप ऐसे कर दीजिएगा, तो ततो जम्बुका बन गया। ये बात था, कोई दिक्कत था? No sir. अब चलिए <laughs> अब जो है अगला संधि आपको पढ़ाते हैं, उसका नाम है रुतबम संधि या रतबम संधि। तो या रुतब संधि भी किसी किसी बुक में लिखा रहता है, तो ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो सर स्क्रीन पे इतना क्या लिख दिए समझ नहीं आ रहा है, सब डिटेल में पढ़ा चुके हैं, अभी वन शॉट चल रहा है, इसमें भी डिटेल में पढ़ा रहे हैं, चिंता नहीं कीजिएगा, इसको समझाएंगे।
रुतबम संधि या रतबम संधि का मतलब होता है विसर्ग को र करने का नियम। र करने का नियम मतलब र हलंत करने का नियम, ठीक है। यानी कुल मिला के अभी तक के लिए ये समझिए कि विसर्ग को र में बदलने का नियम। अब ये नियम कब अप्लाई होगा? तो यदि अ और आ के अतिरिक्त, अ और आ के अतिरिक्त कहने का मतलब है कि अ और आ नहीं रहना चाहिए इस रूल को फॉलो करने के लिए। अ आ के अतिरिक्त यानी अ आ के अलावा, अतिरिक्त मतलब होता है अलावा, एनीथिंग एल्स, ठीक है, किसी भी अन्य स्वर के बाद। तो स्वर वर्ण मतलब क्या हुआ? तो अ आ जो नहीं रहना चाहिए तो हटाइए, हरस भी दीर्घी छोटी बड़ी छोटी बड़ी ए ओ ये सब रहे तो क्या होगा? उसके बाद अगर फिर कोई स्वर आ जाता है तो या वर्गों का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण रहता है या य र ल रहता है, ह रहता है, तो विसर्ग का क्या हो जाता है? र हो जाता है, ठीक। ये नियम है, हमको पता है कि 55% समझ में आएगा। क्यों? क्योंकि भाई अभी क्वेश्चन ही नहीं कराएंगे तो कैसे समझ में आएगा। <coughs> अब देखिए, अब ये वाला संधि देखिए, आप ध्यान से देखिए, ये वाला संधि देखिए और इस क्वेश्चन को कीजिए विसर्ग को र करने का नियम पे। ध्यान से देखिएगा, आप उच्चारण कीजिएगा नी। क्या रूल पढ़ाएं? रूल पढ़ाएं कि यदि अ और आ के अतिरिक्त यानी अ और आ नहीं रहना चाहिए, उसके अलावा कोई भी स्वर के बाद, कोई भी स्वर हो, अ आ नहीं रहना चाहिए, कोई भी स्वर वर्ण हो, उसके बाद विसर्ग हो और उसके बाद किस कोई स्वर हो तो भी अच्छा, या तीसरा चौथा पांचवा अक्षर हो या य र ल ब ह हो, तो ये नियम लगेगा। अब देखिए कि ये विसर्ग से पहले क्या है, तो आप कहेंगे सर यहाँ तो विसर्ग के बाद बोल रहे हैं, तो विसर्ग से पहले या कोई स्वर के बाद एक ही चीज है। तो देख लीजिए कि किसके बाद है विसर्ग, किसके बाद है, तो <laughs> यहां पे उच्चारण कीजिएगा नी नी नी, ई के बाद विसर्ग है। तो वही चीज तो बताया कि अ और आ के अतिरिक्त कोई भी अन्य स्वर, तो ई कोई अन्य स्वर है, कोई दूसरा स्वर है, बिल्कुल अ आ नहीं है। उसके बाद विसर्ग है, बिल्कुल विसर्ग है, कैसे? तो नी, उसके बाद विसर्ग, यस सर। आ, उसके बाद कोई स्वर है तो नो सर, यहाँ तो स्वर नहीं है, तो ब है, बलम पिचकारी ब है, तो ब क्या है? कोई वर्ग का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण है, बिल्कुल है। किसका है सर? तो देखिए ना, प फ ब, प वर्ग का है, तो विसर्ग का क्या हो जाएगा? र में चेंज हो जाएगा। विसर्ग का क्या हो जाएगा? र में चेंज हो जाएगा। तो बस आप क्या लिखेंगे? नी र हलंत और देखिए आप क्या लिखेंगे, नी लिखेंगे और विसर्ग का र में चेंज हो गया, र हलंत, बाकी बात उसी को यहाँ पर उतार देंगे, क्या बन गया, निर्बलः बन गया। लेकिन आपने कभी भी निर्बल ऐसे लिख, लिखा हुआ देखा है? नो सर। सर ये गलत हो जाएगा बिल्कुल। तो सर ऐसे क्यों बना है? ऐसे ही बनेगा, एक स्टेप और आगे बढ़ जाएगा। र हलंत कभी भी बीच में नहीं लगता है निर्बल में, ऊपर रेफ लग जाता है इसका, तो ऐसे कर देंगे तो यह क्या बन गया, निर्बल। क्या इसी टाइप से ना लिखते हैं? Yes sir. चतुर्बादने में याद है सिखाए थे, ऐसे लिखिएगा चतुर्बादने तो गलत हो जाएगा। च तु और <coughs> व पे रेफ देके हम लोग क्या करते हैं, व पे रेफ देके लिखते हैं। ध्यान से देखिएगा, व पे जो है वादने ऐसे दे के लिखते हैं। क्यों? क्योंकि र हलंत बीच में नहीं लिखते, इसलिए निर्बल इस तरीके से लिख दिए। तो कहने का मतलब यह है कि यह रूल जो है यह बताता है कि यदि अ और आ के अतिरिक्त, कहने का मतलब है कि अ और आ नहीं रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि अ आ भी एक स्वर वर्ण है, तो अ आ के अतिरिक्त कोई भी स्वर रहे उसके बाद विसर्ग रहे। तो हम लोग उच्चारण किए हैं तो नी ई, ई एक स्वर है, उसके बाद विसर्ग है और उसके बाद भी स्वर है। नो सर, यहाँ तीसरा चौथा पांचवा है तो भी विसर्ग का क्या हो गया, र में चेंज हो गया। ठीक है, अब जो है आगे आपको दूसरा एग्जाम्पल दिखाते हैं, नी प्लस आशा वाला। अब देखिए ये क्या बना, तो निर्बल बना। तो निर्बल आप जानते भी है कि निर्बल को इस तरीके से ये बार बार आ जाता है। अच्छा एक मिनट रुकिए, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर छुपा देते हैं ताकि आप लोगों का क्या हो, भला हो। सर कैसा कर दिया है, रुकिए ना, सब ठीक हो जाएगा। यस सर, अब ठीक हो गया। चलिए अब देखिए, <laughs> अब ये बना के आप हमको बताइए। तो देखिए नी फिर से ई, ई के बाद क्या है, तो ये दूगो विसर्ग, उसके बाद क्या है, अ है। ठीक, तो देखिए नी से पहले क्या है, कुछ नहीं है, नी के बाद क्या है, विसर्ग है, और उसके बाद क्या है, अ है। तो वही रूल हो जाएगा कि कोई किसी भी अन्य स्वर के बाद, तो कोई भी अन्य स्वर जैसे नी ई है, उसके बाद क्या हो, तो विसर्ग हो, विसर्ग है भाई, उसके बाद स्वर हो, तो देखिए यहाँ पे तो स्वर आ गया। तो सर तीसरा चौथा तो यहाँ पे नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा चौथा पांचवा वर्ण या य र ल व ह, ये मैंडेटरी नहीं है। विसर्ग से पहले कोई स्वर होना मैंडेटरी है, उसके बाद अगर कोई स्वर हो तो भी चलेगा, तीसरा चौथा पांचवा हो तो भी चलेगा, य र ल व व ह हो तो भी चलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए नी से विसर्ग से पहले क्या है, नी ई है, यस सर, और उसके बाद क्या है, अ है, स्वर आ गया, तो ये क्या बन जाएगा, विसर्ग का र में चेंज हो जाएगा। तो नी तो इसी तरह रहेगा, यस सर, अब विसर्ग का र में चेंज हो गया, जी सर, क्या बन जाएगा, निराशा बन जाएगा।
यह आपने देखा, क्या बन जाएगा? निराशा बन जाएगा। अब आप पूछेंगे कि सर आप तो बताएं कि विसर्ग का र में चेंज हो जाएगा, वो तो हम सीख गए, लेकिन यह कैसे बना दिए सर, हमको कुछ समझ नहीं आया। पहली बात तो ये बताइए कि सर यह <coughs> ऊपर में आपने सर ऐसे यहाँ पर यूज नहीं किया रेप वाला, आप यहाँ पर पूरा र लिखे, अ को भी गायब कर दिए, ये बताइए सर, कंफ्यूजन कर दिए। ध्यान से देखिए, बहुत बेसिक चीज है। अब एक बार और समझिए, ध्यान से समझिए। एक देखिए, आप लोगों में थोड़ा सा पेशेंस अब होना चाहिए। बेसिक आपका बहुत वीक है, टाइम दीजिएगा तब ना, जादू का छड़ी तो नहीं है जो घुमा देंगे, ठीक। थोड़ा सा पेशेंस से देखिएगा। विसर्ग से पहले क्या हो, कोई स्वर हो जो अ आ न होगा, कोई अ आ के अलावा कोई होगा, तो नी ई है, यस सर, तो और उसके बाद अ है, तो विसर्ग का किसमें चेंज हो जाएगा, र में। अब आप जो है विसर्ग का किसमें चेंज कराने जाइएगा, र में, तो करा दीजिए, तो र में करा दिए सर और आशा लिख दिए, लेकिन ध्यान दीजिएगा र में चेंज नहीं होता है विसर्ग का, र हलंत में होता है। अच्छा सर ये बात है, हाँ, तो यह जो है र हलंत है और ये र हलंत अ फिर आपस में सट गया। अभी बताए हैं कि क इक्वल टू क्या होता है, क हलंत प्लस अ होता है, बताएं कि नहीं बताएं? यस सर। तो र इक्वल टू क्या रहा होगा, र हलंत प्लस अ रहा होगा, तो र हलंत प्लस अ मिलके क्या बन जाएगा सर, पूरा र बन जाएगा, तो पूरा र बन जाएगा, बचा डंडी, वही तो लगा दिए। तो सर इसमें ऐसे वाला रेफ क्यों नहीं लगा? नहीं लगाएंगे, क्योंकि निराशा में ऊपर नहीं लगता है र, र लिखाता है। जब ऐसे वाला रेफ कब लगता है, जब र हलंत रहे, अब तो र हलंत यहाँ है ही नहीं, तो कैसे लगा देंगे आप ही बताइए। अच्छा सर ये बात है, ये बात है। और निराशा क्या आप ऐसे लिखा हुआ कभी देखे हैं? नो सर। तो फिर तो ये सब जो है थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अब कुछ आगे और प्रैक्टिस करा देते हैं।
अब चलिए स्टूडेंट हम लोग चलते हैं आगे। तो इसमें ज़्यादा कंफ्यूज मत होइए। रुतबम संधि आप सिक्स में, सेवन में, एट में, नाइन में, सबके सिलेबस में है, ठीक है सर। नहीं पढ़े कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर पढ़ लिए ना, कोई टेंशन नहीं। वही चीज़ है कि यदि अ आ के अतिरिक्त किसी भी अन्य स्वर के बाद विसर्ग हो, मान लीजिए कि हम कहें कि कोई भी आ, कोई भी मान लीजिए कोई भी लड़का के बाद विसर्ग हो, तो हम ये ना होगा कि विसर्ग से पहले एक लड़का है, यस सर। तो यदि अ आ के अतिरिक्त किसी भी अन्य स्वर के बाद विसर्ग होती है, रूल अप्लाई होता है। जैसे आप देखेंगे कि यहाँ पर अब हम आंसर लिख दिए ताकि आपको ज़्यादा अच्छे ढंग से और समझ में आएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है पितु प्लस इच्छा, तो पितु <coughs> पितु
पितु, उ आ रहा है, उ क्या है? एक स्वर वर्ण है, और उसके बाद क्या है? विसर्ग है। वही तो बताया कि अ आ नहीं रहना चाहिए, उसके बाद कोई भी स्वर के बाद विसर्ग हो, आ गया। और उसके बाद स्वर हो या वर्गों का तीसरा चौथा पांचवा हो या य र ल ब हो, यस सर, रूल क्या हो जाएगा? अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर विसर्ग किसमें चेंज हो जाएगा? सर र में चेंज हो जाएगा, लेकिन ध्यान रखना है र हलंत में चेंज हो जाएगा। तो ये बनेगा पितुर इच्छा बनेगा, यस सर। तो सर ये गलत हो जाएगा, बिल्कुल बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि ई जो है बीच में नहीं लगता है। ई का क्या लगता है? हिरसीकार या दीर्घिकार लगता है। अगर बड़ी ई रहे, दीर्घ ई रहे तो दीर्घ दीर्घिकार लगेगा, छोटी ई रहे तो हिरसीकार लगेगा। यहाँ पे कौन सा ई है? सर छोटी ई है, तो क्या है? पितु। अब किसमें लग जाएगा? तो सर र में लग जाएगा, री छा, ऐसे बनेगा। और जैसे ही इसमें एक और वर्ण जुड़ गया तो हलंत गायब हो जाएगा, अभी ये पूरा हो गया, तो यहाँ पर बन गया आंसर, यस सर। तो ये जो है आपको ध्यान में रखना है। उसी तरह देखिए यहाँ पे है मुनि प्लस अय्यम, तो मुनि मुनि ई ई ई आ रहा है, समझ गए बात को, ई आ रहा है, मुनि ई आ रहा है, और उसके बाद विसर्ग है, यानी कोई अन्य स्वर के बाद विसर्ग हो, अन्य स्वर में कौन अ आ नहीं रहना चाहिए, तो विसर्ग है, उसके बाद फिर स्वर आ गया, तो फिर आए तो कोई दिक्कत नहीं है, बाद में स्वर आए तीसरा चौथा पांचवा आए या य र ल ब ह आए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर क्या बनेगा बताइए आप ही। तो विसर्ग का किस में चेंज हो जाएगा? तो सर र में चेंज हो जाएगा, तो मुनि और र अय्यम बन जाएगा, यस सर। लेकिन अभी आपको पढ़ा है कि र हलंत और अ मिलके क्या बन जाएगा? तो पूरा र बन जाएगा, ये हो जाएगा मुनि रैयम हो जाएगा, कोई दिक्कत यहाँ पे नो सर, बन गया। उसके बाद लास्ट आपको बताते हैं जो और इंपॉर्टेंट है। देखिए देवी, देवी अभी भी ई आ रहा है, उसके बाद विसर्ग है, फिर उ है, वही विसर्ग से कोई भी स्वर के बाद विसर्ग हो या विसर्ग से पहले स्वर हो, जो अ आ नहीं रहना चाहिए, तो यहाँ पे तो ये दीर्घिकार है देवी में, तो ये दीर्घ ही आ रहा है, उसके बाद क्या आ रहा है? विसर्ग आ रहा है, अब फिर क्या आ रहा है? तो उ आ रहा है, तो ये क्या बन जाएगा? विसर्ग का र बन जाएगा, तो देवी और र हलंत और उ बाच ऐसे लिखाएगा, लेकिन बीच में उ नहीं लगता है, जब भी उ र के साथ लगता है तो यह रू बन जाता है। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा? देवी और र के उ, इस तरह से रू वाच। अच्छा सर, हाँ ये बन जाएगा। तो ये हुआ कौन सा संधि? रुतबम संधि, यानी रत्व संधि, यानी विसर्ग को र करने का संधि। इसमें जो है जितना बेसिक उसी का सब आ, आ जाता है। देखिए ये सब रू बनाने वाला चीज सब बहुत बच्चा क्लास में पढ़ाई होता है, लेकिन हम बता दिए कि आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि किसी किसी के मन में डाउट होगा कि र जो है ये ऊ कैसे बन गया, इस तरीके से बन गया, ध्यान में रखिएगा।
चलिए अब जो है अगला स्टूडेंट आपको पढ़ाते हैं सतवम संधि, जो बहुत ही आसान संधि होता है। तो स्टूडेंट आपको अगला संधि पढ़ाते हैं जिसका नाम है सतवम संधि। तो अभी स्क्रीन पे बहुत बड़ा डिफिनीशन लिखा हुआ है, तो इसको देख के बिल्कुल भी घबराइएगा नहीं, क्योंकि आपको पता है ना कि आप हमसे पढ़ रहे हैं तो पूरा इजी करके आपको पढ़ाएंगे। और यह मान ही के पढ़ा रहे हैं कि टेंथ में आप पहली बार ही पढ़ रहे हैं, तो चिंता नहीं कीजिए। सतवम संधि का मतलब होता है कि विसर्ग का सौ में चेंज, तो सौ मतलब हो गया ये तलाव्य स, ये मूर्धन्य स, ये दंत स, तो विसर्ग का ये तीनों स करने का नियम। अब हम लोग कोई गुंडा मोबाइल तो है नहीं, ठीक, जो कर देंगे नियम से होगा। तो कहता है कि यदि विसर्ग के बाद च छ और ये तलाव्य स रहे तो विसर्ग का तलाव्य स हलंत मतलब आधा स हो जाता है। स हलंत का मतलब हुआ आधा स। यदि अगर विसर्ग के बाद ट ठ और ये मूर्धन्य स रहे तो विसर्ग का मूर्धन्य स आधा हो जाएगा। यदि क त और थ और स दंत स हो तो विसर्ग का आधा दंत स हो जाएगा। फिफ्टी परसेंट ही आपको समझ में आया, हमको पता है। क्वेश्चन जब तक कराएंगे नहीं समझ ही नहीं आएगा, तो चिंता नहीं कीजिए। कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि विसर्ग के बाद, विसर्ग के बाद ये स दंत स त और थ रहेगा तो विसर्ग के स्थान पे आधा स अपने आप लग जाएगा। यदि विसर्ग के बाद तलाबे स च छ रहेगा तो विसर्ग का ये तलाबे स आधा हो जाएगा, और विसर्ग के बाद मूर्धन्य स ट थ रहेगा तो विसर्ग का मूर्धन्य स हो जाएगा। अब फटाफट एग्जाम्पल देखिए और कैसे करते हैं, फटाफट देखिए। देखिए पहला क्वेश्चन में क्या है बउआ, तो विसर्ग के बाद आ गया त, तो विसर्ग के बाद तो आ गया तो क्या पढ़ा है कि विसर्ग के बाद बउआ तो आया है तो विसर्ग का ये दंत स आधा में चेंज हो जाएगा। ठीक है, क्या यहाँ पर भी वही चीज लिखा हुआ है कि यदि विसर्ग के बाद क्या है, कहाँ गया, हाँ, यदि विसर्ग के बाद ये त आए तो त का क्या हो जाता है, तो आधा दंत स हो जाता है। तो इसको सिंपल करके ये जो है ये सब लटपट है, ठीक, इसको सिंपल करके लिखें कि विसर्ग के बाद देखिए त आ रहा है जी सर, तो विसर्ग का आधा स कर दीजिए, तो कर दीजिए यहाँ पे, तो सिर्फ विसर्ग में ही चेंज कीजिएगा, तो विसर्ग हो गया आधा स। स हलंत का मतलब होता है बाबू आधा स। सर कब पढ़ाया जाता है, ये क्लास टू में पढ़ाया जाता है। ठीक है, अगर आइडियो ज़्यादा है मोबाइल का तो कम कर लीजिए, नहीं तो मम्मी पापा भी देखेंगे तो कहेंगे कैसा बच्चा है, लेकिन चिंता नहीं कीजिए, हम हैं तो सब पढ़ा देंगे। ठीक है, चिंता की क्या बात है। तो विसर्ग का आपने आधा स कर दिया, और उसके बाद बाकी बात सबको वैसी उतार दीजिए, इस इतस्ततः हो गया, बन गया, कोई दिक्कत नो सर। देखिए विसर्ग के बाद क्या आया, च आया, तो क्या पढ़ा है बउआ कि विसर्ग के बाद यदि च आए, विसर्ग प्लस च, यानी विसर्ग के बाद यदि च आए तो विसर्ग का ये तलाबे से आधा हो जाता है, तो कर दीजिए, लीजिए कर दिए।
ओ सर सिर्फ विसर्ग का आधा सा किया, हाँ बउआ, और किसका करेंगे? हरि के बाद विसर्ग है, किसी के बाद रहे, विसर्ग के बाद क्या आ रहा है सर? तलाबे सा आ रहा है, तो जैसा स अगर विसर्ग के बाद जो स आ गया उसी के आधा में चेंज हो जाता है, तो हरि और विसर्ग का ये आधा सा बन गया, बाकी बात उसी तरह लिख देंगे, कोई दिक्कत? नो सर। आगे चलिए, आगे देखिए, विसर्ग के बाद क्या आया सर? ट आया, तो क्या पढ़ा है? विसर्ग के बाद यदि ट आए तो विसर्ग का ये मूर्धन्य से आधा हो जाएगा, तो कर दीजिए मूर्धन्य से आधा, तो ये हो जाएगा धनु और ये आधा स, विसर्गे का ना स, ये सर, बाकी बात उसी तरह उतार देना है, कोई दिक्कत नहीं। विसर्ग के बाद स आया तो विसर्ग के बाद जो स आता है उसी के आधा स में चेंज हो जाता है, तो विसर्ग का ये आधा स बन गया, बाकी बात इधर का उतार दीजिए। सर इसमें तो काफ़ी स है तो उससे मतलब नहीं, इसका हमने नोट कर दिया यहाँ पे। आ सर इसके बाद जो विसर्ग दिया है ये जो अभी धनुष टंकारा में, उसका कोई मतलब नहीं, नहीं उसका कौन, शब्द के बाद जो लास्ट में विसर्ग रहता है वो ऐसी है, दिया है क्वेश्चन में तो लगा दीजिए, नहीं तो नहीं लगाइए, लीजिए बन गया आपका, ठीक है। तो यह ध्यान में रखिएगा कि विसर्ग के बाद कोई भी अगर स आता है तो वो अपने ही आधा में बदल जाता है, त थ आता है तो दंत स में, च छ आता है तो तलाब्य स में, और ट ठ आता है तो मूर्धन्य स में बदल जाता है। इसी को कहते हैं सत्वम संधि, सिंपल भाषा में विसर्ग को स करने का नियम। अब हम लोग स्टूडेंट चलते हैं नया संधि पढ़ते हैं जो आखिरी संधि है आपके सिलेबस में, विसर्ग को लोप करने का नियम। अब आप कहेंगे कि सर बहुत ज्यादा रूल याद करना है, बिल्कुल सही है, लेकिन अगर बिना रूल याद करे बिना पढ़े सबको फिर फुल मार्क्स आ सकता है? नहीं आ सकता है। जो पढ़ेगा वही लाएगा, लाएगा कि नहीं लाएगा? Yes sir. अब जो है संस्कृत में आपके पास यह कारण नहीं होना चाहिए कि कोई पढ़ाने वाला नहीं है, कोई बताने वाला नहीं है, कोई समझाने वाला नहीं है, क्योंकि सब कुछ समझा दिए, कैसे क्वेश्चन आएगा पढ़ा दिए हैं। सबसे ज़्यादा आप लोग का प्रॉब्लम रहता है कि सर पढ़ाते तो स्कूल वाले टीचर भी है, ट्यूशन वाले भी, बेसिक उसिक नहीं बताते, वो भी बताए हैं। अब पहला दूसरा क्लास का भी बेसिक सब बता रहे हैं, तो अब आप नहीं पढ़ रहे हैं तो गलती आप कर रहे हैं। फिर लास्ट में जब है मैथ साइंस पढ़ रहे हैं, डेली तीन बार चार बार पढ़ लिए हैं तो ठीक है, कितना भी पढ़ लीजिएगा मैथ साइंस मिला के दो ही सौ नंबर का एग्जाम होगा, और इधर इंग्लिश एस एस टी संस्कृत तीन सौ का है, ठीक है, तो उसमें सौ में सौ आ जाएगा आपका, आएगा ही भगवान करे। लेकिन यहाँ फिर सत्तर अस्सी बैठ जाएगा अगर शुरू से मेहनत नहीं कीजिएगा तो फिर आपका जो ड्रीम है वो 95 का कम हो जाएगा। तो हम नहीं चाहते कि आपका कम हो, इसलिए हर एक सब्जेक्ट को पढ़िए, क्योंकि हर एक सब्जेक्ट में नंबर लाइएगा तभी आपका सपना 95 वाला पूरा होगा, ठीक है। कोई एक दो सब्जेक्ट पे ही अगर भीड़ रहेगा तो अंत में बहुत प्रेशर हो जाएगा, ठीक। ऐसे भी वो मैथ साइंस कितना पढ़ लीजिए वो प्रेशर देता ही है, आ ये सब अलगे पीछे आपके पड़ जाएगा नहा धो के, क्योंकि इसको तो एक बार भी नहीं अगर देखें तो दिक्कत करेगा, ठीक है। और जो लोग लास्ट में आए हैं ठीक है पढ़ लीजिए, अगले बार से ध्यान रखिएगा। ये सब कोई उचित काम नहीं है कि लास्ट में एक के रात पहले सिलेबस कंप्लीट करना, ठीक, ये सब कोई अच्छा काम नहीं है, ध्यान रखिएगा। और कुछ लोग तो आते हैं तो टीचरे के गरिया देते हैं, जल्दी जल्दी करा, तू बर्बाद करा रहा है। अरे बउआ, समय तो आप बर्बाद कर दिए हैं, लेकिन अभी भी मौका है, पढ़ लीजिए, अलसियाइए नहीं। तो लोप संधि क्या होता है? तो विसर्ग को लोप करने का नियम। इसमें क्या है स्टूडेंट कि ऐसा जादू टोना आपको मंत्र देंगे कि जो विसर्ग है वही लोप हो जाएगा। अगर ये रूल फॉलो करता है तो विसर्ग का लोप कर देना है, मतलब विसर्ग को गायब कर देना है और हूबहू वही क्वेश्चन ही उतार देना है। देखिए कैसे, तीन रूल कहता है। यदि कहता है कि यदि स और ऐसा के बाद स हो या ऐसा हो, इस टाइप से लिखा हो स और ऐसा, इसके बाद अ को छोड़कर कोई अन्य स्वर या व्यंजन हो, कोई मतलब नहीं है, अ नहीं रहना चाहिए स और ऐसा के बाद, तो विसर्ग का जो है वो क्या हो जाएगा, लोप हो जाएगा। दूसरा रूल कहता है कि यदि विसर्ग से पहले अ हो और उसके बाद अ से भिन्न कोई भी स्वर हो, ठीक है, विसर्ग से पहले अ रहना चाहिए और उसके बाद अ नहीं रहना चाहिए, अ के अलावा कोई और स्वर रहना चाहिए, तब लोप होगा। तो आपके मन में सवाल उठेगा, सवाल उठता है आपके मन में बहुत ज्यादा, ये कैसे वो कैसे, और टाइम दीजिएगा तभी होगा। अब देखिए टाइम लेके बता देते हैं। कह रहा है कि यदि विसर्ग से पहले अ हो, अब विसर्ग के बाद अ नहीं रहना चाहिए, उसके अलावा कोई और स्वर रहो, स्वर हो तभी रूल अप्लाई होगा। सर अगर विसर्ग के बाद अ हो जाएगा तो विसर्ग से पहले अ है और उसके बाद फिर अ हो जाएगा तो, तो ओड वाला में चला जाएगा। अच्छा, तब तो लोप वाला रूल ही नहीं लगेगा। इसलिए बोला गया है कि यदि विसर्ग से पहले अ हो, होना जरूरी है, और उसके बाद अ से भिन्न कोई भी स्वर हो, उसके बाद यदि विसर्ग के पहले आ भी हो और उसके बाद कोई भी स्वर हो या वर्गों का तीसरा चौथा पांचवा अक्षर हो या य र ल व व ह हो या इसमें से कोई वर्ण हो तो विसर्ग का क्या हो जाता है, लोप हो जाता है। अब क्वेश्चन फटाफट देखिए, देखिए यहां पर है बाला प्लस अत्र, बाला प्लस अत्र, तो विसर्ग से पहले क्या है यह जानना जरूरी है। तो क्या है बताइए, बाला, बाला आ है, विसर्ग से पहले क्या हो, आ हो, आ गया, यस सर। उसके बाद कोई स्वर हो या वर्गों का तीसरा चौथा पांचवा वर्ण हो, उसके बाद अत्र में अ है, अ एक स्वर है, ये रूल क्या हो जाएगा, अप्लाई हो जाएगा और ये जो विसर्ग है ये हट जाएगा। और यह जो है सिंपल, ये विसर्ग को हटा के जो चीज है उसी को यहाँ पर लिख दीजिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि इसमें थोड़ा सा स्पेस दे के लिखिएगा। ये बन गया बाला अत्र, बन गया हमारा संधि, कोई दिक्कत? No sir. उसके बाद देखिए वृद्धा प्लस यंती, तो विसर्ग से पहले क्या है, तो वृद्धा आ है, विसर्ग से पहले क्या है? आ है, विसर्ग से पहले आ हो और, और उसके बाद कोई स्वर हो या तीसरा चौथा पांचवा हो या य र ल ब हो तो भी चलेगा। उसके बाद क्या है सर? य है, तो भी क्या हो जाएगा? लोप हो जाएगा। विसर्ग से पहले आ है, यस सर, उसके बाद कोई भी स्वर है, नो सर, स्वर नहीं है। वर्गों का तीसरा चौथा पांचवा है, नो सर। य र ल ब है, यस सर, य है, तो लोप कर दीजिए, फटाक से हटाइए, हट रहे। तो यहाँ पर क्या बन गया? वृद्धा बन गया। देखिए द और ध इस टाइप से लिखा जाता है साथ में, वृद्धा बन गया और यंती बन गया। थोड़ा सा स्पेस देके लिखना है, बन गया। उसके बाद देखिए सूर्य प्लस उदेती, विसर्ग से पहले क्या है? तो सूर्य, सूर्य अ है, सर ये तो नहीं बैठेगा, कोई दिक्कत नहीं। विसर्ग से पहले अ है, उसके बाद कोई अ से भिन्न कोई स्वर है, देखिए तो हाँ सर उ है, तो उ, उ भी एक स्वर है लेकिन अ नहीं है, तो क्या हो जाएगा? रूल अप्लाई कर जाएगा, ये क्या बन जाएगा? ये गायब हो जाएगा और इस टाइप से ये बन जाएगा। उसके बाद देखिए रामा, विसर्ग से पहले क्या है? अ है, रामा अ अ अ अ, तो सर विसर्ग से पहले अ है, हाँ विसर्ग से पहले अ, उसके बाद अ से भिन्न कोई भी स्वर, भिन्न का मतलब डिफरेंट, तो रामा विसर्ग से पहले अ, रामा अ, और उसके बाद आ है, अ से भिन्न स्वर है, फिर भी विसर्ग गायब हो जाएगा, क्या बन जाएगा? सटा के मत लिखिएगा, गलती हो जाएगा, हटा के लिखते हैं, रामा आगच्छति बन गया, विसर्ग का लोप करना है। अब देखिए स्टूडेंट, अब जो है आगे चलते हैं, अब है सह प्लस करोति, तो सह और ऐसा के बाद क्या हो, क्या हो, बार बार दिखाएं, यस सर दिखाइए। देखिए स और ऐसा के बाद अ हो, ना हो, अ को छोड़कर कोई अन्य स्वर या व्यंजन हो, तो देखिए ना स है, उसके बाद क्या है, क है, क एक व्यंजन है, तो क्या हो जाएगा, विसर्ग का क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपको स करोति, अलग से लिखिएगा स्पेस देके थोड़ा, बन गया। ये था स्टूडेंट आपका संधि, ये क्या था, संधि था। अब आपको बताते हैं संधि ब्रेक करना कितना आसान है। चलिए सबसे पहले स्टूडेंट संधि ब्रेक करने का तरीका ये होता है, यानी कि विच्छेद करने का, उसको तोड़ने का, कि आपको यह पता होना चाहिए, सबसे पहले यह आइडेंटिफाई कीजिए कि ये जो क्वेश्चन है ये कौन से संधि का है, कौन से संधि का क्वेश्चन है, तभी तो वो रूल अप्लाई कीजिएगा। यस सर। अब ये कैसे पता चलेगा, तो एक बात आप अपने दिमाग में रखिएगा कि आपके जो अंकल है, सीबीएसई अंकल, अंकल जी कभी भी अपने सिलेबस से बाहर नहीं जाते हैं। तो एक बात दिमाग में रखिएगा कि यही दो संधि ही व्यंजन और विसर्ग में का जितना पढ़ना है वही रूल का क्वेश्चन आने वाला है, तो इसी में से कोई रूल होगा। अब सबसे पहले आपको बताते हैं लोप का ही रूल। देखिए जब भी क्वेश्चन के बाद आपको थोड़ा सा बीच में स्पेस मिले, जैसे मान लीजिए कि अभी ये क्वेश्चन है ऐड करना, तो आप आसानी से ऐड करके ये बना दिए। मान लीजिए स्क्रीन पे देखिए, हमें नहीं देखिए, मान लीजिए कि यही आपको हम दे दें, ये बाला प्लस ये अत्र ही ऐसे लिख के दे दें, तो इसका तो आंसर ये होगा। तो अभी लिखा है तो पता चल गया, उस समय कैसे पता चलेगा? तो देखिए उस समय तो ये आंसर नहीं ना, क्वेश्चन ना रहेगा। यस सर, तो इसके बीच में थोड़ा सा अगर स्पेस दिया है दो शब्दों के बीच में, तो समझ लीजिए कि यह लोप संधि का क्वेश्चन है। अब तोड़ने में लोप का रूल लगाइएगा, तो लोप का तो आपको पते है कि बीच में स्पेस दिया है, इसको छिटका के लिख देना है, अलग लिख के विसर्ग लगा देना है, बस अलग लिख के विसर्ग लगा दीजिए, बन गया। जैसे वृद्धा प्लस यंती है, बस क्या लगाइए, वृद्धा प्लस यंती बन गया। कोई दिक्कत है? No sir. तो बताए ना कि ये स्मार्टनेस उमामी गौतम के क्रीम चाप लेने से नहीं आता है, स्मार्टनेस आता है दिमाग लगाने से। तो दिमाग लगाए तो बन गया। कि ध्यान रखिएगा, जब भी बीच में स्पेस दिखे तो समझिए ये लोप, लोप का क्वेश्चन है, ठीक। अब देखिए यह सीबीएसई वाला क्वेश्चन है, सारे बच्चे इस साल का सिंपल पेपर का वीडियो देख लिए, उसमें सॉल्व कराए हैं, नहीं देखे तो देख लीजिए, उसमें करा दिए हुए हैं, फिर से करा देंगे, टेंशन नहीं लीजिए। अभी क्वेश्चन पहचानना देखिए, अब इसमें देखिए कहीं भी आपको जो, जोड़ने वाला हटाइए, तोड़ने वाला दूसरा नंबर, कहीं लोप दिख रहा है, बीच में स्पेस दिख रहा है? नो सर, लोप का एक भी क्वेश्चन नहीं है इसमें, तोड़ने वाला में, ठीक। ये सीख लिए, अभी क्वेश्चन कराएंगे, चिंता नहीं कीजिए। <coughs> चिंता से उम्र घटेगा और बुद्धि भी कम होता है इसलिए। उसके बाद सतवम संधि का क्या है नियम, पहले थोड़ा सा इसका क्या करते, रफ कर देते, रुकिए। सतमम संधि का क्या नियम है, ध्यान से देखिए। विसर्ग को सौ में चेंज करने वाला कैसे टूटेगा, तो जोड़ने में तो आसान है। जब भी आपको जहां जहां आधा सौ दिखे, अच्छा सर समझ लीजिए कि वहीं पे टूटेगा, समझ लीजिए कि वहीं पे टूटेगा। जैसे यहां पे आधा सा आपने देखा, यस सर, तो समझ लीजिए संधि जो है यहीं पे ब्रेक होगा, ठीक है। तो यह हो जाएगा, यह हो जाएगा इतः में, यस सर। आधा सा क्या कैसे बना होगा, तो विसर्ग से, तो इता के बाद विसर्ग लगाए, प्लस में ततः लगा दिए। देखिए क्वेश्चन वही बन गया, वही क्वेश्चन आ गया, यस सर। ये क्वेश्चन है, तो यह जो है कंप्यूटर, अभी आप व्हाट्सएप खोलिए, उसमें हिंदी टाइपिंग लिखिए, आधा सौ और च लिखिए, इसी प्रकार से लिखा जाएगा। लेकिन हम लोग इंसान है तो हम लोग ऐसे लिखेंगे। देखिए बीच में ऐसे सौ है, समझ लीजिए यहीं पे खेल हुआ है, तो क के बाद विसर्ग लगाइए स के जगह और चन प्लस में लिख दीजिए। अच्छा सर इतना सिंपल है। हाँ, जहां स हल दिखे आधा स, समझ लीजिए कि वहीं पे टूटने का खेल हुआ है। अच्छा सर तोड़िए सर हरी, और इस आधे से यही विसर्ग का स हुआ है, तोड़ दिए सेते, कोई दिक्कत? नो सर, तोड़ दिए। जहां पे दिखे स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिखा है स, तो धनु स के जगह तो विसर्ग। अरे क्यों सर विसर्ग, अरे तोड़ रहे हैं तो विसर्ग, विस, पहले क्वेश्चन पहचान लिए। अब यहाँ पर क्या कर दिए, जो है टंकार जो है अच्छे से यहाँ पर लिख दिए। अब यहाँ पर मामला फंसेगा थोड़ा सा। आप कहेगा सर यहाँ पे तो डबल डबल आप बोले हैं, जहाँ आधा स दिखे तो सर यहाँ तो इहो दिख गया, इहो दिख गया। कभी भी शब्द बीच में टूटता है और तोड़ के देखिए कि अच्छा शब्द लग रहा है कि नहीं। जैसे देखिए ग ज आ स का विसर्ग दीजिए आ प्लस में षष्ठ दीजिए, ये अच्छा लग रहा है, ये अच्छा क्या लग रहा है इसमें। देखिए अगर आप कहेंगे यहाँ से तोड़ दीजिए, लीजिए वहाँ से भी तोड़ दिए, लेकिन ये तो लड़बत्तर टाइप का लग रहा है, गज एक शब्द है इसलिए वहाँ से टूटेगा। तो दो आपने देख लिया। अब देखिए आपका जो इस बार का बोर्ड क्वेश्चन था इसमें है कि नहीं, विसर्ग स वाला नहीं है, शायद उसमें से क्वेश्चन दिया, कोई बात नहीं है, आप चिंता नहीं कीजिए। उसके बाद ध्यान दीजिएगा रुतबम संधि का कैसे आप तोड़िएगा। तो जब भी जहां देखिए र वाला कहानी है, रेफ लगा हो या र लगा हो, वहीं पे टूट फूट होगा, उसके बाद कहीं टूट फूट नहीं होगा। अब देखिए इसमें तोड़ के आपको दिखाते हैं। विसर्ग का र में चेंज हुआ है, जी सर, मतलब जहां र है विसर्ग का र में चेंज हुआ है, विसर्गे का ना र में चेंज हुआ है। रुतबम संधि में विसर्ग का र में तो आप आसानी से चेंज करते हैं, इसको तोड़ने ना सीखना है। जब भी देखिए कि यहाँ पर रेफ लगा हो या र लगा हो तो समझ लीजिएगा जहां र दिखे बीच में, समझ लीजिएगा कि वो रुतबम संधि पे टूटेगा। अब बाकी सारा रूल भूल जाइए, रुतबम का रूल लगाइए। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अब आपको कैसे पता चलेगा कि सर कहाँ से टूट रहा है, तो देखिए जहां पे र है ना उसके बाद वाला सारा शब्द प्लस में लिखा जाएगा। तो र कहाँ पे, तो रेफ है, उसके बाद वाला क्या है, तो सर बल है। बल को यहाँ पे प्लस में कीजिए, बाद में विसर्ग, इससे कोई मतलब नहीं है, यह क्वेश्चन का होता है, इसको दीजिए। मेन सारा इस पार का विसर्ग का खेल है। आ र से पहले क्या है सर, नी है, र एक्स्ट्रा है, विसर्ग का लग गया, बन गया। अच्छा सर ये बात है, जी हाँ। उसके बाद ये सवाल थोड़ा आपके लिए टफ पड़ेगा, अभी आप नए हैं। ये नी प्लस आशा पे टूट गया। अच्छा सर ये सर आप बोले हैं अगर ऐसे तोड़ दे तो गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ऐसे कभी आप देखें ऐसे ऐसे टूटता हुआ नहीं ना देखे तो गलत हो जाएगा, इसको ध्यान में रखिए। और ध्यान रखिए कभी भी संधि को तोड़िए, जैसे मान लीजिए निर्बल को हम नी प्लस बल लिख रहे हैं, तो फिर ये जोड़ के देख लीजिए कि बन रहा है कि नहीं बन रहा है, जोड़ के फिर चेक कर लीजिए कि बन रहा है कि नहीं बन रहा है। नहीं बन रहा है तो फिर आप गलत दिशा में जा रहे हैं, आप सुधारिएगा अपने आप को, ठीक। तो इस बात का ध्यान में रखिएगा, तो ये प्रैक्टिस से होगा। उसके बाद विसर्ग को ऊ करने का नियम, जब भी आपको सर इसमें तो भी स्पेस है, नहीं नहीं ये जो है ये टाइपिंग वाला स्पेस है, ये क्वेश्चन वाला स्पेस नहीं है, इसको मत मानिएगा।
जब भी आपको बीच में ये ओ डूड वाला देखे दिखे कहानी, समझ लीजिए कि वहां पर जो है वो उत्तम संधि लगा है, विसर्ग को उ करने का नियम। तो जैसे देखिए अन्योडपी दिया हुआ है, तो बस ये ऐसा वाला डंडी और ओड से पहले जितना भी शब्द है उसको लिख लीजिए। अब विसर्ग लगा दीजिए, प्लस में यहाँ पे पी लगा के अब आगे अ जोड़ दीजिए, बन गया। अच्छा सर ये था, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ओड में क्या बताएं, ये और इसको हटा दीजिए। अब इसमें से ये इसको हटाइएगा तो क्या बचा सर, क बचा, उसके बाद विसर्ग लगाइए प्लस, और इधर क्या बचा, रुकिए एक मिनट, कंप्यूटर थोड़ा पगला गया है। चलिए देखिए, देखिए क्या आपको बताएं कि ई हटा दीजिए। जब भी ओ डूड वाला बीच में ये ड वाला दिखे तो समझ लीजिएगा कि कौन सा है, उत्तम संधि है। देखिए यह तो एक आप प्रैक्टिस करिएगा तब आपको पता चलेगा, हम आपको बहुत चीज सिखा रहे हैं, तो ध्यान में रखिएगा कि जितना हो रहा है हेल्प है ये उतना लीजिए। संधि विच्छेद करने का कोई भी किताब आप देख लीजिए, कहीं भी चले जाइए, उसमें कोई रूल ही नहीं है, ये सब प्रैक्टिस से होता है। ये प्रैक्टिस से हमको कुछ कुछ ट्रिक पता लगा जो आपको दे रहे हैं, तो इसका इस्तेमाल कीजिएगा। जब तक प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा नहीं आ पाएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा। तो क्या बताएं कि ये जो है ये इसको गायब कर दीजिएगा, तो क ये को डत्र है तो इसको गायब करिएगा तो क्या बचा सर, क बचा, तो क में विसर्ग दीजिए प्लस त्र इधर बचा है तो त्र लिख दीजिए और आगे अ लगा दीजिए, बन गया। आ सर इसमें तो ओड नहीं है, तो जब भी ओ वाला दिखे ना, इस टाइप का एकले वाला भी दिख जाए तो समझ लीजिएगा कि उसमें है उत्तम संधि, ये ओग वाला है। तो करिए, क्या करिएगा देखिए, तो राम ये यहाँ पर विसर्ग लगा के उसके बाद कोई इसमें एक्स्ट्रा चीज नहीं, जो भी लिखा हो गतः लगा दीजिए। अच्छा सर ये था, हाँ यही था जो आपको ध्यान रखना। जैसे देखिए ततो जम्बू का है तो इसमें क्या कीजिए, तत लगा दीजिए विसर्ग लगा के और जम्बू का पूरा लिख दीजिए।
ओड वाला में बस अ आगे लगाते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो विसर्ग का सारा रूल आपको पढ़ा दिए। उसके बाद एक चीज ध्यान में रखिए, प्रथम वर्ण का पंचम वाला का ट्रिक आपको बता देते हैं कि जब भी आपको लगातार दो पंचम दिख जाए तो समझ लीजिएगा कि प्रथम पंचम का ही यहाँ पे खेल हुआ है। कैसे, तो देखिए अभी आपको हम यहाँ पर बताते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए लगातार ये जो है ये कंप्यूटर का कमाल है, अंग पे ही म चढ़ा के लिख दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। अंग और म दोनों पंचम है, समझ जाइए कि पंचम का खेल हुआ है। न और म दोनों पंचम है, समझिए पंचम का खेल हुआ है। न और म दोनों पंचम है, समझिए पंचम का खेल हुआ है। न और न दोनों पंचम है, समझिए पंचम का खेल हुआ है। प्रथम पंचम तोड़ेंगे सर कैसे, बड़ा सिंपल है।
एक बात तो आपको पता है सर, क्या एक बात तो पता है कि जो भी टूट फूट होता है वह पीछे वाले में तो होता नहीं, तो पीछे वाला जो भी पंचम है, दो पंचम जो लगातार है ना, यस सर, तो उसमें का जो लास्ट वाला पंचम है वहां से सारा वर्ड को आराम से लिख दीजिए। लिख दिए जी सर। पहला वाला को लिख दीजिए, यस सर, ये आधा न है तो प्रथमे का ना पंचम में ट्रांसफर होता है, यस सर, तो न ग्रुप का प्रथम क्या होता है सर, त होता है, तो त हलंत लगा दीजिए, प्लस लगा दीजिए। अच्छा सर ये बात था जी, ये बात था। अब जैसे इसमें देख लीजिए, इसमें देख लीजिए म है, म यह है जी सर। सर ये थोड़ा इसको रुकिए, कंप्यूटर वाला भाषा हटा के इसको सिंपल भाषा में लिखते हैं। ये जो है बहुत मेहनत से हम ट्रिक ईजाद किए जो आप लोग को दे रहे हैं, ठीक है। जो नहीं समझ पा रहे दोबारा वीडियो देखिए, क्योंकि सारा बच्चा समझ के गर्दा उड़ाने वाला है बोर्ड में। ये ट्रिक आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक। वांगमय है, ये कैसे बनाती है बता दिए। अंग और म दोनों पंचम है, कैसे पता चला? अरे क ख ग ग अंग, अब प फ ब ब म, तो म म य जो है बाद वाला एकदम लिख दीजिए, यस सर, और आगे वाला वा लगा दीजिए। ये अंगे ही ना पंच पंचम बना है, तो अंग का पहला क्या होता है सर, क, वा, क में हलन दे के प्लस लगा दीजिए, ये हुआ प्रथम पंचम। अच्छा सर ये बात है, जी हाँ। और प्रथम तृतीय का यही ट्रिक है कि जहां पे आपको प्रथम का तृतीया में चेंज हो, तो जहां पे आपको तृतीया दिखे, ठीक है, उसके साथ कोई स्वर दिखे, जैसे द तृतीया है, हृतिकार स्वर है, समझ गए, यस सर, तो वहीं पे चेंज होगा। तो इसमें जो है छुट्टा सांड की तरह नहीं रूल चेंज हो सकता है, मतलब कि ये नहीं कि इसमें जैसे फटाक फटाक इसमें सीखे, इसमें थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस से बनाना पड़ेगा। और जिस चीज को भी तोड़िएगा उसको आराम से जो है बना लीजिएगा, मतलब कि आराम से उसका क्या करिएगा, फिर जोड़ के देखिएगा। अब जैसे यह सब, यह सब देखिए, अब बोर्ड का क्वेश्चन जो है इसी लेवल का आपसे पूछेगा कैसे बनेगा, नीचे आंसर उससे मत देखिए, हम आपको बताते हैं।
अब रूल आपको पढ़ाएं, देखिए विसर्ग लगा हुआ है तो विसर्ग संधि का यूज होगा जी सर, तो कितना आसान है, बना दीजिए। सर कैसे बनेगा बताइए ना, बता देते हैं कैसे बनेगा। विसर्ग के बाद क्या है सर, कहाँ कुछ है, विसर्ग के बाद त हलंत है सर, त हलंत कहाँ है, तो आधा त है, लेक्चर में बताए थे ना कि त हलंत का मतलब होता है आधा त, क हलंत का मतलब होता है आधा क। अच्छा सर, हाँ हाँ सर हाँ बताए थे। तो विसर्ग के बाद त हलंत है जी सर, तो विसर्ग का किस में चेंज हो जाएगा सर, आधा स में हो जाएगा, तो विसर्ग का चेंज कर दीजिए आधा स में। कितना सिंपल क्वेश्चन है भाई, बन गया। अच्छा सर ये था, तो सर इसमें जोड़ने में कुछ चेंज नहीं हुआ, कुछ चेंज नहीं करना है, परिवर्तन आपको क्लास टेंथ में पढ़ना है, जोड़ने तोड़ने का भूल जाइए। तो विसर्ग का स में चेंज है, विसर्ग का स में चेंज कर दिए, परिवर्तन कर दिए। दूसरा आप बनाइए विसर्ग का र में चेंज करके तोड़िए इसको, क्या टूट जाएगा बताइए। हाँ सही जवाब आ रहा है सबका, चक्षु और नामनी, ऐसे टूट जाएगा। देखिए यहाँ पे त है, य र ल ब व,
प्रथम वर्ण के बाद क्या आया? वो आया। प्रथम वर्ण का किसमें चेंज हो जाएगा? तृतीय वर्ण में। प्रथम वर्ण से तृतीय वर्ण में परिवर्तन पढ़ाए थे ना, उस पे है। प्रथम वर्ण का तीसरे वर्ण में चेंज हो जाएगा अपने ही वर्ग के, तो त थ द, त का किसमें चेंज हो जाएगा? द में। त हलंत है तो द हलंत रहेगा। ठीक, ये भी क्वेश्चन आप लोग को हम कराए, बन गया। चौथा क्या है? चौथा का किसमें टूट जाएगा? तो ये भी प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में टूट जाएगा, सयात प्लस न। अब इसी को जोड़ के लिखिएगा तो ये बन जाएगा सयात प्लस न जो है ना, देखिए ये जो है एक बार फोकस करके समझिए, ये जो है इसमें टूट जाएगा। अब इसको जोड़ के देख लीजिए, ये आ जाएगा। कैसे? तो प्रथम वर्ण के बाद क्या आया? पंचम वर्ण आया, तो प्रथम वर्ण का पंचम वर्ण में ही परिवर्तन हो जाता है, तो तब हलंत बन जाएगा आधा ना, और ये पूरा ना बन जाएगा। सर आप, आप झूठ बोल रहे हैं सर, सर आप बोले कि इसका आंसर ये है और इसको जब हम जोड़ेंगे तो सर ये आ जाएगा। सर ये तो ये आया। सुन लीजिए, व्हाट्सएप में जाइए और हिंदी टाइपिंग ऑन कीजिए। जब आप आधा न और आधा न को लिखते हैं ना तो ये जुड़ के अजबे प्रकार से ऐसा बना देता है, ठीक है। तो आप ऐसे भी लिखेंगे तो चलेगा। तो इसका आंसर तो भाई ये हो जाएगा, अगर जोड़ना रहे तो ऐसे लिखिए। पांचवा है विसर्ग भक्त वाला, जोड़िए। सर हमको नहीं पता चल रहा है, उत्तमम वाला रूल पढ़ाए थे ना, जी सर, उसी पे बनेगा। तो सब रूल पढ़ाए हुए हैं। अब देखिए आप नहीं पढ़े होंगे तो गड़बड़ हो जाएगा फिर, ठीक। नामदेव के बाद
तो चलिए स्टूडेंट, अब हुआ आज का लेक्चर जो है आज समाप्त, ठीक है। और बोलते बोलते लग रहा है कि किडनी हाथ में आ गया है, ठीक है। ऐसे करेंगे किडनी हाथ में आ जाएगा, क्योंकि देखिए पढ़ाना जो है बड़ा मेहनत का काम है, अब पढ़ना भी उतना मेहनत का काम है, क्योंकि जो मेहनत का काम होता है वो काम सब करने में आलस करता है, करता है कि नहीं करता है? यस सर करता है। तो आलस आप भी नहीं कीजिए, हम भी नहीं करते हैं, ठीक। तो सर आप वीडियो लेट क्यों दे रहे थे? क्योंकि इधर चल रहा है चुनाव, पूरा दिन चुनावी प्रचार वाला अपना बाजा लेके आ जाता है, ढोलक छाप, मुर्गा छाप, बिलाई छाप, बकरी छाप, ठीक है, ये छाप पे वोट दिए, एक पोस्टर दे के गया, दूसरा आ गया, तो उस समय डिस्टर्ब चल रहे हैं, ठीक है। और थोड़ा सा इधर उधर वोट का भी अरेंजमेंट कर रहे हैं, लेकिन कंक्लूजन यही है कि सब छाप तो आता है, लेकिन अंत में जो दे देगा उसी पे लग जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए कि आपके भी नेता है तो आप भी कुछ लीजिए दीजिए, तब उनको कुछ लीजिए तभी कुछ दीजिए, ठीक है, क्योंकि वो जीतने के बाद आपको कुछ भी देने वाले नहीं हैं। तो अब जो है एक बात आपको बता देते हैं कि मेहनत तो इसलिए लगा है क्योंकि बहुत मेहनत से आपको पढ़ा है और सारा बउआ वाला चीज़ बताया है, बउआ वाला चीज़ बताने में और हालत ख़राब होता है, ठीक है। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा और हमारा एक फ़ोटो लेके इंस्टाग्राम पे स्टोरी मेंशन कीजिएगा।
ये इसलिए लगाए हैं ताकि यह पता चले कि कितना बच्चा यहाँ तक पहुँचा है, क्योंकि आप लोगों का एक हज़ार से ज़्यादा मैसेज था कमेंट उमेंट सब मिला के कि सर संधि में दिक्कत है, संधि ब्रेक करने में दिक्कत है। हमको लगता है ऐसा मेहनत से जो ट्रिक बताया है कहीं नहीं आपको मिलेगा। तो देखते हैं कि कौन यहाँ तक पहुँचा है, तो इंस्टाग्राम पे टैग कीजिएगा। और जो भी बच्चे अभी तक प्रो बैच को ज्वाइन नहीं किए तो प्रो बैच को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, इससे आपका बहुत ही ज़्यादा फायदा होने वाला है, ठीक। और वन टाइम इसका थ्री नाइन्टी नाइन फी है, जो कोई बहुत बड़ा फी नहीं है, एकदम छोटा सा फी है, ठीक। और इतना ज़्यादा आपको चैनल के तरफ से मिला है कि ये फी उसके सामने कुछ भी नहीं है, स्कूल फी तो इतना लग ही रहा। तो यह देते हैं तो इससे सपोर्ट होता है, इससे नेट पैक भराया जाता है, ठीक है, एडिटर उडिटर को कुछ दिया जाता है, ठीक। तो यह सब सहयोग करते रहिएगा। कोई भी प्रो बैच से रिलेटेड क्वेरी हो तो इस पर कंटेक्ट कीजिएगा। Pdf जो है <laughs> वो आपको टेलीग्राम पे दे देंगे। टेलीग्राम पे इसलिए दे देते हैं क्योंकि वहाँ पे एक सीरियलाइज पूरा कंटेंट है, ठीक। तो क्या कीजिएगा, टेलीग्राम में टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप फाइल सेक्शन में चेक कीजिएगा तो सारा Pdf जो है अरेंजमेंट में एकदम लगा हुआ है। और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना न भूले, अगर बाबू सोना को फॉलो करते तो हमें भी करे, क्योंकि वह आपका समय बर्बाद कर रहा है, हम समय बना रहे हैं। बाबू सोना माफ करे, सारे बच्चे मिलके घर का कपड़ा साफ करें। तो स्टूडेंट यहाँ पे जो है अब लेक्चर जो है खत्म हो रहा है, ठीक है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आज आपको बहुत सारे टीचर पढ़ाए, हम तो पढ़ाए ही, साथ में मैम भी पढ़ाई, रमपत सर भी पढ़ाए, स्पेशली शेख सर कुछ ज़्यादा ही तेल पी के आ गए थे तो वो भी आपको पढ़ाए, और फूफा जी तो पढ़ाए ही पढ़ाए, ठीक। और अगर संधि में कुछ भी डाउट होगा, हमें तो नहीं लगता है कि इतना डाउट होगा, क्योंकि क्लास एट में भी इस लेवल का नहीं पढ़ाया जाता है जिस लेवल का पढ़ाए हैं, एकदम जीरो से बोले थे तो पढ़ा दिए। अभी भी कोई संधि में डाउट है तो इसमें गलती कोई भी नहीं आपकी है, चुपचाप डिस्क्रिप्शन में जाइए और डिटेल लेक्चर को आप देख लीजिएगा। तो अब जो है बारात में आप आए थे संधि के, तो बारात खत्म हो गया, तो अब विदाई का गाना बजेगा और लेक्चर जो है the end हो जाएगा। तो सभी सर मिलके गाना गाएंगे। दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है, दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है।
भाई पल भर में बदलते हैं रिश्ते, अब तो हर अपना बेगाना लगता है।
सात फेरों से बंधा जन्मों का ये बंधन, प्यार से जोड़ा है रब ने प्रीत का दामन। है नई रस्में कसमें नई उलझन, होठ है खामोश लेकिन कह रही धड़कन, धड़कन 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 धड़कन
डरकन डरकन, दूल्हे का चेहरा सुहाना लगता है, दुल्हन का तो दिल दीवाना लगता है। डरकन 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 डरकन।